तो क्या आप बहुत दिनों से इस चैप्टर को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान थे? मैं जानती हूँ कि आप बहुत ज़्यादा परेशान थे, तो मैं लेके आई हूँ आपके लिए ये chapter in the form of capsule. So welcome back to your favourite channel Magnet Brains, this is me Shipra Tiwari. यहाँ पर आपको प्रोवाइड कराया जाता है बिल्कुल फ्री एजुकेशन, ताकि आप अपने लाइफ में बहुत अच्छा कुछ कर सकें। तो आज हम पढ़ेंगे पूरे life process की एक कैप्सूल। इस कैप्सूल को खाने के बाद आपके जीवन में आनंद ही आनंद होगा, आनंद के सिवा कुछ और नहीं होगा। आज की क्लास में हम पूरे लाइफ लाइफ जो प्रोसेस है उसको एक बार में कंप्लीट करेंगे। पूरे यूट्यूब चैनल पे मैंने बहुत सारे वीडियोस देखे और उन्हें देख के मुझे ये समझ में आया कि बहुत सारे टीचर्स ने टॉपिक्स को स्किप कर दिया है, छोड़ दिया है। पर आज हम ऐसा बिल्कुल भी नहीं करेंगे। एक एक जो भी टॉपिक आपके एनसीईआरटी में दिए हुए हैं उन्हें डिकोड करेंगे और समझेंगे। अगर आप इस वीडियो को एग्जाम के एक दिन पहले भी देखोगे तो आप ये मानना कि आपका बेड़ा पार हो जाएगा। So let's start with the capsule number 1 for the life process. So let's start. अब आएगा बहुत ज्यादा मजा। So let's start. What is the life process? पहले ये समझ लेते हैं क्या मतलब है life process का। अगर आपसे पूछा जाए कि कोई चीज जिंदा है, किसी चीज को आप बोले, एनसीईआरटी डिकोड कर रही हूँ सारी चीजें मैं। अगर आपसे पूछा जाए कि कोई चीज जिंदा है, बोलो कोई चीज जिंदा है तो क्या देखकर आप उसे बोलते हो जिंदा है? जैसे कि अगर कोई कुत्ता भौंक रहा है, भौंक रहा है, ठीक है, कोई आदमी पागल होकर रोड पे चिल्ला रहा है, ठीक है, कोई आदमी कुछ बोल रहा है, गाय जो है जुगाली कर रही है, कुछ चबा रही है, तो इन सब प्रोसेस को देखकर हमें ऐसा लगता है कि कोई आदमी जिंदा है। पर what happened? क्या होगा अगर कोई कुत्ता सो रहा है, अगर कोई आदमी सो रहा है, अगर वो गाय सो रही है, अब तो कोई वो विजिबल मूवमेंट कर नहीं रहा है, फिर भी वो जीवित है, तो तुमने क्या देखा और क्या क्या देख के तुमने बोला कि वो जी रहा है? हमने देखा कि वो सांस ले रहा है, तो हमने ये जानना कि वो जिंदा है। But what about the plants? Plant में कोई ऐसा विजिबल मूवमेंट तो आपको देखने के लिए मिलता नहीं है ग्रोथ का, तो क्या वो अलाइव नहीं है? वो अलाइव है। तो क्या सिर्फ मूवमेंट ही कैरेक्टरिस्टिक्स है जीवित होने का? ये बताइए मुझे। तो आंसर है नहीं। सिर्फ मूवमेंट देखकर आप किसी को ये नहीं बोल सकते कि वो जिंदा है, क्योंकि प्लांट तो चलते फिरते नहीं है, फिर भी वो जिंदा है कि नहीं है। इसलिए movement is not the exact characteristics of जिंदा रहने का, ठीक है। प्लांट में बहुत सारे कलर के प्लांट होते हैं, फिर भी हम कुछ नहीं देख पाते, फिर भी वो जीवित हैं कि नहीं है। इसका मतलब ये है कि कोई भी चीज चल फिर नहीं रही है, फिर भी उसमें ग्रोथ हो सकता है और उसमें वो जिंदा भी हो सकती है। उसके बाद आपके एनसीईआरटी के कुछ लास्ट पैराग्राफ में फर्स्ट इंट्रोडक्टरी पार्ट में लिखा हुआ है कि आपके जो बॉडी होती है उसके अंदर बहुत सारे मॉलिक्यूलर मूवमेंट होते हैं जो आपको दिखते नहीं हैं। अगर वो मॉलिक्यूलर मूवमेंट हो रहे हैं मतलब आप जीवित हैं, वो आप देख नहीं पाएंगे, पर ये मॉलिक्यूलर मूवमेंट आपके अंदर होते ही रहते हैं, जो ये बताते हैं कि इंसान, गाय, भैंस, बकरी, चूहा, सुअर सब जीवित हैं, ठीक है।
उसके बाद आपकी एनसीईआरटी पे कहती है कि आपका जो टिश्यू है वो बहुत सारे सेल से बना हुआ है, आपकी जो सेल्स है वो बहुत सारे मॉलिक्यूल से बनी हुई है। इन मॉलिक्यूल्स का कंटिन्यूअसली फॉर्मेशन और ब्रेकडाउन होता ही रहता है। ये ब्रेकडाउन बहुत ज़्यादा नेसेसरी है, ये फॉर्मेशन बहुत ज़्यादा नेसेसरी है। अगर ये ब्रेकडाउन और प्रोसेस नहीं होगा तो ये मानना कि आपके जीवन जी मतलब आप फिर मर गए, आप जीवित नहीं हो। अगर ये मॉलिक्यूलर मूवमेंट आपके शरीर में नहीं हो रहा है तो आप मर चुके हो, ठीक है। इसका मतलब यह है कि इस तरीके के मूवमेंट को कराने के लिए कंटिन्यूअस हमारा शरीर रिपेयर एंड मेंटेनेंस करता ही रहता है। मतलब कुछ चीज टूटती है और कुछ चीज बनती है। रिपेयर एंड मेंटेनेंस कराने के लिए जिन प्रोसेसेस की जरूरत आपके शरीर में है उन्हें ही हम life process कहते हैं। एनसीईआरटी फर्स्ट पेज डिकोड हो चुका है, इतना पार्ट मैंने आपको समझा दिया, ठीक है, life process का हो गया है। तो जो भी प्रोसेस मेंटेनेंस लाइफ में मेंटेनेंस के लिए जरूरी है, रिपेयर के लिए जरूरी है, उन्हें हम life process कहते हैं, ठीक है। Something that a life can grow, move, respire, conduct various cellular activity with the repair and maintenance in their structure. यही समझाया मैंने आपको कि मूवमेंट होना चाहिए और ग्रो करना चाहिए, रेस्पिरेशन करना चाहिए, बहुत सारी cellular activity, transportation, excretion, reproduction सब कुछ करना चाहिए और उनके अंदर कंटिन्यूअसली रिपेयर एंड मेंटेनेंस की एक प्रॉपर्टी होनी चाहिए, तभी वो जीवित है। डन डन। हम ये समझ गए कि कौन जीवित है। जरूरी नहीं कि हमेशा आदमी तक दिना दिन धा करते रहे, हमेशा आदमी बैठा है फिर भी वो जीवित है क्योंकि उसके अंदर वो मॉलिक्यूलर मूवमेंट चल रहे हैं, ठीक है। आगे बढ़े। Now what is a life process? मैंने आपको समझाया कि ये जो रिपेयर एंड मेंटेनेंस आपके शरीर में चल रहा है वो जिन प्रोसेसेस की वजह से चल रहा है उन्हें हम life process कहते हैं। डेफिनेशन देख लेते हैं। All living organism perform number of activities for the maintenance of their life. बताया मैंने, जो भी प्रोसेस आपके शरीर में रिपेयर एंड मेंटेनेंस करवाती है, चाहे वो रेस्पिरेशन हो, ट्रांसपोर्टेशन हो, डाइजेशन हो, कुछ भी हो, उन सबको हम life process कहते हैं। जैसे digestion, respiration, circulation, excretion etcetera. ये सारी प्रोसेस आपकी लाइफ को मेंटेन करती हैं, रिपेयर करती हैं, ठीक है। life process कौन कौन से हैं देख लीजिए, यही आपको आज की क्लास में पढ़ाऊंगी। nutrition क्या है, रेस्पिरेशन क्या है, ट्रांसपोर्टेशन क्या है और एक्सक्रीशन क्या है, ठीक है। Such activities of life is called as life process, ठीक है। ये सब आज की क्लास में हम लोग पढ़ेंगे बच्चों। नेक्स्ट देखते हैं। तो ये जो बर्गर है ये मुझे बहुत पसंद है। बर्गर खा खा के मैं बर्गर जैसी हो गई हूँ, पर क्या करूं, पेट भरता ही नहीं, बहुत ही भूखा प्राणी हूं मैं, ठीक है। सो ये आदमी ने बर्गर खाया, बर्गर खा के इसको क्या मिलेगा बच्चों? nutrition. क्या मिलेगा बच्चों? nutrition. बर्गर नहीं खाना अपने को, ये थोड़ी बता रही हूँ कि बर्गर खाना है अपने को, बहुत अच्छी अच्छी चीजें भी खानी है, दाल खाओ, चावल खाओ, रोटी खाओ, ये सब मत खाया करो, ये तो बस इमेजिनेशन है हमारी, ठीक है। सो इस आदमी ने बर्गर खाया तो उसको बर्गर से क्या मिलेगा बच्चों? इसको बर्गर से क्या मिलेगा बताइए? इसको मिलेगा nutrition. कार्ब्स मिलेंगे, फैट मिलेंगे, प्रोटीन मिलेगा। बहुत अच्छा तो नहीं मिलेगा पर मिलेगा, nutrition मिल गया इसको।
अब इसके न्यूट्रिएंट जो हैं वो कहाँ जाएंगे? ब्लड में जाएंगे। ब्लड में इसके न्यूट्रिएंट टूटेंगे, टूटेंगे तो कैसे टूटेंगे? द टूटने का process is called as respiration, ठीक है। और टूटने से निकलेगी बहुत सारी एनर्जी। ये एनर्जी हमें बहुत सारी जो एनर्जी हमने निकाली वो वेरियस सेलुलर एक्टिविटीज में यूज होगी, ठीक है। साथ ही साथ जब हम न्यूट्रिएंट, अ, न्यूट्रिशन, न्यूट्रिएंट लेते हैं by the process of nutrition, तो न्यूट्रिएंट कहाँ आते हैं? ब्लड में आते हैं। अब न्यूट्रिएंट तो सारे सेल को चाहिए ना, ऐसे थोड़ी है कि गांव के चौधरी को दे दिया बाकी सारे जो है गरीब बैठे हुए हैं। तो ऐसा है कि जब हम डाइजेशन से न्यूट्रिएंट को एब्जॉर्ब करते हैं तो वो हर सेल को मिलना चाहिए। तो कैसे दोगे हर सेल को? बाय the blood. Transport करो सबको, तू भी ले भैया, तू भी ले भैया, तू भी ले भैया। और हर सेल तोड़ तोड़ कर उससे क्या निकालती जाएगी? एनर्जी। और उस एनर्जी को वो बहुत सारी जो सेलुलर एक्टिविटी करती है पूरे दिन में उसमें यूज करेगी। ट्रांसपोर्टेशन से हम एनर्जी भी ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं, न्यूट्रिएंट भी ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं, वेस्ट मटेरियल भी ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं। वेस्ट मटेरियल को जब वेस्ट हो गया, वेस्ट मटेरियल को हमको किडनी के पास लाना है, हमको किडनी से रिमूव करना है, and this process is called as excretion. तो खाओ, पचाओ, एनर्जी लो, और जो आपने पचाकर न्यूट्रिएंट ब्लड को दिया है पूरे बॉडी को दो, ताकि वो उससे एनर्जी निकालते जाए और उसकी सारी एक्टिविटीज चलती जाए। जो बचा कुचा है उसे बाहर निकालो। सो life process में हम पढ़ेंगे nutrition के बारे में, हम पढ़ेंगे Respiration के बारे में, हम पढ़ेंगे ट्रांसपोर्टेशन के बारे में, और हम पढ़ेंगे मेरे लाल एक्सक्रीशन के बारे में। Done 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 done. So let's start with the first, पहले थोड़ा सा डेफिनेशन देख लो यार, है ना। Let's start, what is nutrition. पहला nutrition पढ़ेंगे। Nutrition क्या है? कोई भी चीज भाई जीवन में हमें nutrition कैसे मिलता है? मैडम nutrition हमें खाने से मिलता है, ठीक है, सीधी बात है। अब हमें मैंने बोला कि तुम खाना क्यों खा रहे हो? क्योंकि तुम्हें एनर्जी चाहिए। Then what is the nutrition? Nutrition is the process of intaking of food for the energy. That's it बच्चों, that's it. Nutrition is the process of eating food for the energy, that's it. कुछ भी लिखा हो, मैंने जो बोला वही यूनिवर्सल सत्य है, ठीक है। Nutrition is the process of intake and utilization of nutrient food by an organism in various life processes. ठीक है, यही लिखा हुआ है कि nutrition एक प्रोसेस है जिसमें हम खाने को इंटेक करते हैं और उसका यूटिलाइजेशन करते हैं। काहे के लिए? एनर्जी के लिए। मैं कुछ भी खाती हूँ, ये चुकंदर तक दिना दिन नाच रहा है, ये क्यों नाच रहा है? क्योंकि इसको खाने से मुझे एनर्जी मिलेगी। सो, इससे जो भी न्यूट्रिएंट मिले उसको मैंने ब्रेक डाउन किया, उससे एनर्जी निकाली और उस एनर्जी का मैंने बहुत सारी life processes में इस्तेमाल किया। So nutrition is nothing, it is the process of intaking food for the energy. पर एनर्जी हम Respiration से ही निकालेंगे। तो nutrition से हमको न्यूट्रिएंट लेना है बस। Nutrition is what? खाना खा लो बस, ठीक है। Now second process है life process. बेटा अब तुमने खाना खा लिया है ना, अब तुमने nutrition प्रोसेस में तुमने खाना खा लिया है। अब खाना तुम्हारा ऑब्जेक्टिव क्या है जीवन में? हम खाना क्यों खाते हैं? पेट भरने के लिए। मैं तो टेस्ट के लिए भी खाती हूँ, ठीक है, बहुत ही भूखी हूँ मैं, तो बहुत सारे लोग टेस्ट के लिए खाते हैं, पर मेनली ऑब्जेक्टिव क्या होता है nutrition का? कि हमको उससे एनर्जी निकालनी है। तो भैया इस प्रोसेस में Respiration में जो भी खाना आपने खाया, nutrition में हमने खाना खाया, खाने को पचाया, पचा के न्यूट्रिएंट ब्लड को दिए, this is nutrition. Blood में nutrition आया, न्यूट्रिएंट्स आए, न्यूट्रिएंट्स गए ब्लड में, ब्लड की सेल्स में, सेल्स में ब्रेकडाउन हुआ और उससे निकली एनर्जी, ठीक है। पर जिस प्रोसेस से आप न्यूट्रिएंट को हर सेल को देते जा रहे हो उस प्रोसेस को क्या कहते हो भैया? ट्रांसपोर्टेशन। समझो, खाना खाया, खाना पचाया, ठीक है, ये हो गया nutrition, ठीक है। फिर पचाकर उसे किसको दिया? ब्लड को, ब्लड ने पूरे सेल्स को दिया, ट्रांसपोर्टेशन। सेल्स के अंदर गया, ब्रेकडाउन हुआ, एनर्जी निकली, Respiration. जो बच गया, जो यूज नहीं हुआ, उसे बाहर निकाला, this is called as excretion, ठीक है। और excretion is nothing, it is a useless है, harmful waste product discarded outside by the process called as excretion, ठीक है। अच्छा, ये कहानी सब में है। अगर तुम ये सोचते हो कि ये कहानी सिर्फ ह्यूमन बींग्स में है बच्चों, तो ऐसा नहीं है। हम इनका साइमल्टेनियसली प्लांट का भी मैकेनिज्म पढ़ेंगे और बहुत सारे टीचर इसी को स्किप करते जाते हैं। तुम वीडियो लगा लो, तुम देख लो, प्लांट को लोग स्किप कर देते हैं, पर आज की क्लास में हम वो भी पढ़ेंगे। खाना खाओ, खाना पचाओ, nutrition, ठीक है। न्यूट्रिएंट को ब्लड में लाओ, पूरे बॉडी में ट्रांसपोर्ट करो, ट्रांसपोर्टेशन। सेल के अंदर घुसा के उससे एनर्जी निकालो, Respiration. जो बच गया, जो बच गया भाई न्यूट्रिएंट दे दिए, जो वेस्ट बचेगा ना, वेस्ट को बाहर निकालो, एक्सक्रीशन, ठीक है। चलो now let's start with the nutrition. What is the nutrition? क्या है nutrition? Nutrition is the process of taking food बच्चों। Nutrition is the process of taking food for the nutrients. क्यों खा रहे हैं हम? For the nutrients. We have two types of nutrient, inorganic and organic. Inorganic earth का सबसे सिंपलेस्ट टाइप का न्यूट्रिएंट होता है। जितने भी आयंस हैं, जितने भी मिनरल्स हैं, CO2 है, H2O है, ये सब इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट है। इन सबको कंबाइन करके जब हम कॉम्प्लेक्स न्यूट्रिएंट बनाते हैं, जैसे प्रोटीन, कार्ब्स और आपके फैट्स, तो इनसे बनता है organic nutrient. So we have two types of nutrient, inorganic and organic, simplest inorganic, complex organic, ठीक है। और इन्हीं को आप लेते जाते हो by the process of nutrition, ठीक है। So nutrition is the process of taking nutrients, ठीक है, फ्रॉम the food. देखो, nutrition is the taking of food for the energy, ठीक है। एंड हम खाना ही इसीलिए खा रहे हैं, मेरा मेन ऑब्जेक्टिव है कि मैं खाना खा लूं और मुझे उससे एनर्जी मिले, ठीक है। नाउ इसके दो सेगमेंट्स हम आज पढ़ेंगे। न्यूट्रिएंट्स हम पढ़ेंगे, nutrition हम पढ़ेंगे प्लांट्स में और nutrition हम पढ़ेंगे एनिमल में। मेरे लाल, किसमें किसमें? प्लांट्स में पढ़ेंगे और एनिमल में पढ़ेंगे, ठीक है। अब मुझे बताओ, अगर मुझे आपसे पूछा जाए कि बताइए कि nutrition, ये समझ गए ना न्यूट्रिएंट कितने टाइप के? दो, inorganic, organic, simplest inorganic, complex organic, ठीक है। Nutrition क्या है? Process of taking food for the nutrients, ठीक है, डन। इतनी समझ में आ गई बात। खाना खाया, न्यूट्रिएंट्स के लिए दो प्रकार के न्यूट्रिएंट है, इनऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक। Nutrition कितने टाइप का है? Nutrition दो टाइप का है, एक है आपका ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिएंट, एक है आपका हेटेरोट्रॉफिक न्यूट्रिएंट। ऑटो का मतलब होता है सेल्फ, ठीक है, जो भी ऑर्गेनिज्म, ठीक है, प्लांट्स जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं with the presence of sunlight और the in the presence of chemicals. अगर आपको डिटेल में पढ़ना है मेरे लेक्चर्स पढ़े आप लगा सकते हो, ठीक है। सो ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिएंट जो है ये बहुत ही सेल्फ मेड प्राणी हैं, ये किसी से अपनी, किसी को भी अपनी, मतलब कहते हैं किसी की भी हेल्प नहीं लेते, ये बहुत ही स्वावलंबी लोग हैं, ये बहुत ही मेहनत करके अपना खाना स्वयं बनाते हैं in the presence of sunlight. Sunlight नहीं है तो केमिकल के प्रेजेंस में भी बना सकते हैं, ठीक है। So autotrophic nutrient, they are very self made, they can make their own food by the in the presence of sunlight और in the presence of chemicals, ठीक है। केमिकल होगा तो कीमो ऑटोट्रॉफ, सनलाइट होगी तो फोटो ऑटोट्रॉफ। इसको मैं डिटेल में नहीं पढ़ाऊंगी क्योंकि एनसीईआरटी में नहीं दिया हुआ है। तो ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन वो ऑर्गेनिज्म या प्लांट जो स्वयं अपना भोजन बनाते हैं, ठीक है। हेटेरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन क्या होता है? हेटेरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन वो न्यूट्रिशन होता है जिसमें आ, हमको किसी के ऊपर डिपेंड रहना पड़ता है, ठीक है। They are not self made. ये वो बच्चे हैं जो माँ बाप को बोलते हैं सुनो मेरे लिए पापा मेरे लिए चॉकलेट ले आना, मम्मी मेरे लिए गुलाब जामुन बना दिया बना देना, तो ये वो लोग हैं। तो हेटेरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन कौन सा न्यूट्रिशन होता है जिसमें हमें किसी के ऊपर डिपेंडेंट रहना पड़ता है। इसके तीन टाइप है, सैप्रोफाइटिक, पैरासाइटिक, होलोजोइक। क्या है ये आगे समझते हैं, आ जाइए। So let's start with the autotrophic nutrition. Autotrophic nutrition क्या होता है मेरे लाल, मेरे बच्चों, क्या होता है ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन? जब प्लांट्स या कोई ऑर्गेनिज्म जैसे ब्लू ग्रीन एल्गी हो गया, ठीक है, ये सब लोग ना अपना भोजन स्वयं बनाते हैं in the presence of sunlight. Sun इनका देवता है, उन्हें एनर्जी देता है, उस एनर्जी को यूज करके ये अपना फूड सिंथेसाइज करते हैं। इसका मतलब ये कि हम फूड सिंथेसाइज कर रहे हैं इन द ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन, तो हमें अगर हम बात कर रहे हैं फोटो ऑटोट्रॉफिक की, अगर हम बात कर रहे हैं फोटोसिंथेसिस की, तो एनर्जी कौन देगा? सन। पर अगर कुछ ऐसे भी ऑर्गेनिज्म होते हैं जो खाना स्वयं बनाते हैं पर वो सनलाइट नहीं चाहिए उनको, तो वो केमिकल के टूटने से जो एनर्जी निकलती उसको यूज करते हैं। हालांकि वो हमें डिटेल में नहीं पढ़ना है, पढ़ना क्या है हमें, हमें पढ़ना है फोटो ऑटोट्रॉफ्स के बारे में। फोटो ऑटोट्रॉफ्स वो होते हैं जो सनलाइट के प्रेजेंस में अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। और इस प्रोसेस को मेरे लाल, मेरे बच्चों क्या कहते हैं, पढ़ाया है मैंने, बताएंगे आप लोग। इस प्रोसेस को हम कहते हैं photosynthesis. You have to use the light and you have to synthesize your own food. Example is blue green algae, example is the plants, ठीक है। तो सनलाइट पड़ रही है, कार्बन डाइऑक्साइड आ रहा है, उस कार्बन डाइऑक्साइड से ये शुगर बनाते जा रहे हैं और ऑक्सीजन को एनवायरनमेंट में रिमूव कर रहे हैं। पर आपको CO2 को किसके साथ जोड़ना है? वाटर के साथ। अगर मैं फोटोसिंथेसिस का रिएक्शन लिखूं तो मैं बैलेंस नहीं कर रही हूं अभी, ठीक है। यहाँ पे लिखती हूँ सनलाइट, ठीक है। यहाँ पर मैं क्या लिखूंगी बच्चों मेरे, सनलाइट। जब आप CO2 को H2O के साथ जोड़ते हैं तो बनता है C six H twelve O six, और हमारे लिए एक धर्मात्मा बाहर आता है और उस धर्मात्मा का नाम है ऑक्सीजन, ठीक है मेरे बच्चों। इस प्रोसेस को क्या कहते हैं मेरे लाल, फोटोसिंथेसिस, ठीक है। So autotrophic nutrition is the type of nutrition where the plant synthesize their own food which is called as carbohydrate.
And release oxygen into the environment. The process is called as photosynthesis. ठीक है, डन है, डन है, डन है, आगे बढ़े। नाउ अच्छा देखो क्या है कि आज की क्लास ना थोड़ी फास्ट चलेगी, पेस पे चलेगी, क्योंकि पांच चैप्टर पढ़ाना है, चार चैप्टर पढ़ाना है मुझे, उसमें भी चार दूनी आठ हो गया क्योंकि प्लांट का भी तो पढ़ाना है, तो थोड़ा सा पेस बढ़ेगा, तो टेंशन नहीं लेना, थोड़ा सा स्लो कर लेना स्पीड। बहुत सारे लोगों को ये दिक्कत रहती है कि मैं बहुत स्लो पढ़ाती हूँ, लो अब तेज पढ़ा रही हूँ, पढ़ो। CO2 को जब वाटर के साथ आप सनलाइट और क्लोरोफिल की प्रेजेंस में तोड़ते हैं तो कार्बोहाइड्रेट बनता है, ठीक है, और ऑक्सीजन बाहर निकलती है और कुछ पानी भी बाहर निकलता है। एक्चुअली इस एक पानी को अपन को ऐसा हटा देना, ठीक है, पानी निकलता है और ऑक्सीजन निकलती है, ठीक है। This is the process of, uh, photosynthesis, ठीक है। Carbon and energy requirement of the autotrophic organism are fulfilled by the photosynthesis, ठीक है। तो एक चीज याद रखो कि ये दोनों क्या है, इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट, ये दोनों क्या है बच्चों, इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट है, ठीक है, सिंपलेस्ट न्यूट्रिएंट है। इसके बाद ये और नहीं टूटेंगे, टूटेंगे, पानी निक-, पानी से ऑक्सीजन निकलता है, पर फिलहाल के लिए ये अपने पास क्या है, इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट, और इससे हम बनाते हैं एक ऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट। क्या बनाते हैं बच्चों, एक ऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट बनाते हैं जिसका नाम होता है carbohydrate. We are done with the autotrophic nutrition. Photosynthesis समझ गए कि हमें इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट को जोड़ना है, ऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट बनाना है, या photosynthesis is the process of synthesis of food in the presence of sunlight, ठीक है, ओके, डन हो गया। अब आधे से अधिक बच्चों को, आधे से अधिक बच्चों को प्रॉब्लम पता है किसमें आती है? मैं बताऊं सबसे अधिक प्रॉब्लम, सबसे अधिक प्रॉब्लम आती है Events of Photosynthesis. आधे से अधिक बच्चा नहीं समझ पा रहा है कि इवेंट ऑफ फोटोसिंथेसिस क्या है, क्या है। कोई बात नहीं, मैं हूं ना, मैं सब समझाऊंगी। So let's start with the event of photosynthesis. क्या होता है ये इवेंट ऑफ फोटोसिंथेसिस में क्या करना है आपको? सबसे पहले हमको ये देखना है कि हम किस तरीके से अपना भोजन बनाते हैं, ठीक है। सो let's start. देखो यहां पर मैं आपको पूरी कहानी समझाती हूँ। देखो सबसे पहले दो रिएक्शंस होती हैं, एक होती है लाइट रिएक्शन, एक होती है डार्क रिएक्शन। पूरा फोटोसिंथेसिस जिस सेल ऑर्गेनल में चलता है प्लांट में, उसका नाम होता है chloroplast. So this is the structure of chloroplast, ठीक है, this is the structure of chloroplast मेरे लाल, ये स्ट्रक्चर है क्लोरोप्लास्ट का। अब फोटोसिंथेसिस में हमारे पास दो रिएक्शन है, एक है लाइट रिएक्शन, ठीक है, बहुत डिटेल में नहीं जा रहे पर, एक है लाइट रिएक्शन, एक है डार्क रिएक्शन, ठीक है, एक है लाइट रिएक्शन, एक है डार्क रिएक्शन, ठीक है। अब समझो क्या होता है, लाइट रिएक्शन कब होती है? लाइट रिएक्शन होती है सनलाइट की प्रेजेंस में, ठीक है, सनलाइट की प्रेजेंस में। पर ऐसा नहीं होगा कि भैया ऐसा है कि, अ, ये दिन में होती है रात में होती है, ऐसा नहीं होता, ये भी दिन में होती है, बस ये है कि इसको लाइट की जरूरत नहीं है। साइमल्टेनियसली दोनों प्रोसेस होते हैं। लाइट रिएक्शन को लाइट की जरूरत है, डार्क रिएक्शन को लाइट की जरूरत नहीं है, पर ये भी दिन में हो सकती है, ठीक है, क्योंकि कार्बोहाइड्रेट ऐसे थोड़ी कि रात में बनेगा, कार्बोहाइड्रेट दिन में तो बनेगा ही ना। चलो, सो लाइट रिएक्शन जो है, सबसे पहले अपन ने क्या किया कि लाइट पड़ी, ठीक है, क्लोरोप्लास्ट के अंदर क्या पाया जाता है बोलो? क्लोरोफिल। पर क्लोरोफिल किस स्ट्रक्चर के अंदर होता है? क्लोरोफिल जिस स्ट्रक्चर के अंदर होता है बच्चों, उस स्ट्रक्चर का नाम होता है थाइलाक्वाइड, ठीक है, उस स्ट्रक्चर का नाम क्या होता है बच्चों? उस स्ट्रक्चर का नाम होता है थाइलाक्वाइड। थाइलाक्वाइड जो होता है ये एक ऐसा ग्रुप जैसा स्ट्रक्चर होता है, सिक्के जैसा, जो ऐसे ग्रुप में पड़ा हुआ होता है, जिसे हम कहते हैं ग्रैनम। क्या कहते हैं बच्चों?
ग्रैनम। समझ में आ गई बात? क्या बोला मैंने कि फोटोसिंथेसिस जिस सेल ऑर्गेनल में होगा उसका नाम है क्लोरोप्लास्ट, ठीक है। क्लोरोप्लास्ट के अंदर होता है क्लोरोफिल, पर क्लोरोफिल किस स्ट्रक्चर के अंदर पाया जाता है? ये पाया जाता है थाइलाकॉइड के अंदर। ये एक जो सिक्का आपको दिखाई दे रहा है दिस इज थाइलाकॉइड, पर इनका जो ग्रुप आपको दिखाई दे रहा है this is called as, this is called as grana, ठीक है। अब क्या होता है कि जैसे सनलाइट इस पर पड़ती है ये तिलमिलाने लगता है, ये एक्साइट होने लगता है। जैसे ही एक्साइट होता है, ध्यान ध्यान समझो, जैसे ही सनलाइट इस पर पड़ी वैसे ही एक्साइट होने लगता है। अगर आप फर्स्ट वाला इमेज देखो, ध्यान समझो, अगर आप इसका फर्स्ट वाला इमेज देखो तो कंटिन्यूअसली जड़ पानी खींच रही कि नहीं खींच रही? बोलिए, जड़ पानी खींच रही कि नहीं खींच रही? अब क्या होगा, पानी प्लांट के पास अवेलेबल है, तो जैसे ही सनलाइट पड़ी वैसे ही इसके सारे क्लोरोफिल क्या हो गए, एक्साइट हो गए। क्लोरोफिल जैसे एक्साइट हुए वो उन्होंने इलेक्ट्रॉन फेंकना शुरू किया, ठीक है। एक्साइट हो गए तो कुछ तो फेंकोगे, इलेक्ट्रॉन फेंकना शुरू किया। ध्यान समझना क्या बोल रही हूं मैं। अब क्या होगा कि हमारे पास बहुत सारा पानी है भैया सेल के अंदर, सेल के प्लांट सेल के अंदर ही तो है आपका क्लोरोप्लास्ट। अब इस प्लांट सेल का जो पानी है वो टूटेगा, ठीक है, ध्यान समझना। सनलाइट आई, सनलाइट से एनर्जी आई, एनर्जी पड़ी आपके थाइलाकॉइड ग्रैनम में एनर्जी पड़ी, क्योंकि इसके पास क्या है बच्चों, क्योंकि इसके पास है क्लोरोफिल, ठीक है, दिस इज द क्लोरोफिल, इसके पास पाए जा रहे हैं क्लोरोफिल। क्लोरोफिल एक्साइट हो गया, क्लोरोफिल ने इलेक्ट्रॉन बाहर निकाले एक्साइट हो होके। अब जो एनर्जी मिली उस एनर्जी का इस्तेमाल करेंगे और उस एनर्जी का इस्तेमाल करके हम पानी को तोड़ेंगे। जब हम पानी को तोड़ेंगे तो उससे ऑक्सीजन बाहर निकलेगी, इसको एनवायरनमेंट में हमें दे दो, हमें चाहिए है, बहुत सारा चाहिए, एनवायरनमेंट को दे दो, ठीक है, एनवायरनमेंट को ऑक्सीजन मिल गई। और उसके बाद ये जो इलेक्ट्रॉन निकला, ये जो एनर्जी निकली, इस एनर्जी का हम इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। यहाँ देखो भैया, जब तुम पानी को तोड़ोगे तो इससे भी तो एनर्जी निकलेगी कि नहीं निकलेगी भैया, इससे भी एनर्जी निकलेगी। ये जो सारी एनर्जी निकल रही है इसका इस्तेमाल किसमें करोगे, इस एनर्जी को स्टोर करो। अभी रुको, अभी रुको, ठहरो, सुनो मैं क्या बोल रही हूँ। इस एनर्जी को अभी स्टोर करके रखो, किस फॉर्म में, एटीपी के फॉर्म में, N A D, N A D P H के फॉर्म में। नहीं जानना है क्या है एनएडीपीएच, बस ये समझो कि सनलाइट पड़ी, क्लोरोफिल एक्साइट हो गया, उसने बहुत सारे एनर्जी निकाली, इलेक्ट्रॉन्स निकाले, और उसी के साथ साथ उसी में क्या हो गया, फोटोलिसिस ऑफ वाटर, पानी का ब्रेकडाउन हो गया, पानी के ब्रेकडाउन से निकला ऑक्सीजन और निकली बहुत सारी एनर्जी। इस सारी एनर्जी को स्टोर कर लो एटीपी और इलेक्ट्रॉन को स्टोर कर लो, या एटीपी और एनएडीपीएच में एनर्जी को स्टोर करो। अब ये एनर्जी स्टोर करके रखो, ठीक है। उसके बाद क्या करोगे, उसके बाद करो एनवायरमेंट से अब क्या लोगे तुम, एनवायरमेंट से अब क्या लोगे, एनवायरमेंट से लो कार्बन डाइऑक्साइड, और इस एटीपी और एनएडीपीएच जिसमें एनर्जी स्टोर करके रखी है ना, इसको इस्तेमाल करो और इस CO2 को कन्वर्ट करो कार्बोहाइड्रेट में, ठीक है। This process is called as dark reaction, ठीक है। इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, डार्क रिएक्शन कहते हैं, जो कि कहां चलती है, जो कि चलती है स्ट्रोमा में। क्लोरोप्लास्ट का जो एक और पार्ट है this is called as stroma, ठीक है। स्ट्रोमा में ये रिएक्शन चलती है। क्या किया लाइट रिएक्शन में बोलेंगे, क्या किया हम लोगों ने, सनलाइट दी, क्लोरोफिल को एक्साइट किया, एनर्जी बाहर निकाली, साथ ही साथ पानी का मॉलिक्यूल तोड़ा, पानी के मॉलिक्यूल तोड़ने से ऑक्सीजन बाहर निकली, ऑक्सीजन को बाहर निकाला और एनर्जी जो कि एक्साइट करने से बनी थी और पानी का मॉलिक्यूल तोड़ने से बनी थी उसको स्टोर करो in the form of ATP and NADPH। नहीं जानना है कि क्या है एनएडीपीएच, ठीक है। उसके बाद स्टोर कर लो और उसके बाद इस एनर्जी को इस्तेमाल करेंगे हम लोग, ठीक है। काहे के लिए? डार्क रिएक्शन में। डार्क रिएक्शन जो है वो इंडिपेंडेंट होती है सनलाइट से, उसको नहीं मतलब है सनलाइट से। उसको क्यों नहीं मतलब है? क्योंकि लाइट रिएक्शन बना बना के दे तो रही एनर्जी, क्यों चाहिए सनलाइट, ठीक है। अब इसको लेके जाओ स्ट्रोमा में। स्ट्रोमा क्या है? जो साइटोप्लाज्म जैसे सेल का होता है वैसी क्लोरोप्लास्ट का होता है स्ट्रोमा, ठीक है। स्ट्रोमा के अंदर बहुत सारे एंजाइम्स होते हैं, जैसे दिल में मेरा है दर्द डिस्को, जिसका नाम है रुबिस्को, नहीं जानना है बता दिया मैंने। एंजाइम्स को जो कि स्ट्रोमा में पड़े हैं उसका इस्तेमाल करके, और ये जो एटीपी एनएडीपीएच आप लाइट रिएक्शन से बना बना के ला रहे हो ना, इसको इस्तेमाल करके आपको बनाना है कार्बोहाइड्रेट, ठीक है। ये देखो, ये सेकंड नंबर जो लेबलिंग है ये है स्ट्रोमा, ठीक है, ये है आपकी क्लोरोप्लास्ट की मेम्ब्रेन, ठीक है। ये देखो third number labelling is the membrane, ठीक है। और उसके बाद एनर्जी मिल गई हम लोगों को, और उसके बाद एनवायरनमेंट से CO2 लाओ, एनर्जी का इस्तेमाल कर करके कर करके कर करके CO2 को बना बना के देते जाओ, किस फॉर्म में? कार्बोहाइड्रेट के फॉर्म में, ठीक है। अब मैं यही रिएक्शन थी, ये समझ में आ गई, लाइट रिएक्शन डार्क रिएक्शन कहाँ है, कहाँ होती है, कहाँ पे क्या होता है, सब कहानी समझा दिया। Step number one, event of photosynthesis देखिए, स्टेप नंबर वन में क्या किया, absorption of light energy by the chlorophyll, ठीक है। उसके बाद हम लोगों ने क्या किया, लाइट को, लाइट एनर्जी को केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट करना है। लाइट को केमिकल एनर्जी क्या, लाइट एनर्जी को केमिकल एनर्जी मतलब क्या, केमिकल एनर्जी मतलब मेरे बच्चों एटीपी और एनएडीपीएच, ये केमिकल ही तो है जिसमें क्या स्टोर है, एनर्जी, ठीक है। और साथ ही साथ आपको क्या करना है, स्प्लिटिंग ऑफ वाटर मॉलिक्यूल, किसमें, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन में, ठीक है। ये हाइड्रोजन बाद में यहाँ पे चला जाएगा, ये याद रखना, ठीक है। खैर अभी मैं ये नहीं बताऊंगा तो कंफ्यूज हो जाओगे, ठीक है। तो क्या किया आपने, लाइट एक्साइट किया, लाइट एनर्जी आई, उससे हमने एटीपी एनएडीपीएच बनाया, साथ में वाटर का मॉलिक्यूल तोड़ लिया। इस एटीपी एनएडीपीएच को क्या करना है, यूज करना है। कहाँ यूज करना है मेरे बच्चों, इस एनर्जी को हमें यूज करना है डार्क रिएक्शन में। और इस एनर्जी देखो ध्यान से, इसको CO2 को हमें एटीपी और एनएडीपीएच की प्रेजेंस में किसमें कन्वर्ट कर देना है, C6H12O6। क्योंकि हम इसमें देखो हाइड्रोजन ऐड कर रहे हैं ना, इसलिए इस प्रोसेस का नाम है रिडक्शन, ठीक है। लाइट रिएक्शन डार्क रिएक्शन समझ में आया? डार्क रिएक्शन कुछ नहीं है, it is the reduction of CO2 into the carbohydrate, ये है डार्क रिएक्शन। बस रिडक्शन क्यों कहा, क्योंकि हम हाइड्रोजन ऐड कर रहे हैं, बस इतनी बात समझ लो, एनसीईआरटी कंप्लीट, डिकोड हो गया, समझ में आ गया photosynthesis, light reaction, dark reaction. नहीं समझ में आया तो फिर से मुझे बताना, एक बार बता दूंगी, ठीक है। डन हो गया, ठीक। क्या किया, ये पूरा लाइट रिएक्शन है, कहाँ हो रहा है, थाइलाकोइड में, ठीक है। ये क्या है, डार्क रिएक्शन, कहाँ हो रहा है, स्ट्रोमा में। क्या किया, रिडक्शन ऑफ CO2, किसमें, कार्बोहाइड्रेट में। Done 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 done.
ठीक है, डन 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 डन। चलिए ये कहानी समझ में आ गई। चलिए अब Autotrophic Nutrition के बारे में हम लोग आगे और पढ़ रहे हैं। ये एनसीईआरटी में एक डायग्राम दिया हुआ है जो कि क्रॉस सेक्शन ऑफ लीफ है। यहाँ पे ऐसे ग्रीन डॉट दिए हुए जिनको आप क्लोरोप्लास्ट कहते हैं। क्लोरोप्लास्ट के अंदर क्लोरोफिल होता है और इसी के अंदर लाइट रिएक्शन होती है और डार्क रिएक्शन भी, ठीक है, फोटोसिंथेसिस होता है, ठीक है। तो ये लीफ का स्ट्रक्चर है और ये जो लीफ होती है, ये जो होती है these are called as mesophyll cells. यहीं पर सारा गैसेस एक्सचेंज होता है, सारी कहानी फोटोसिंथेसिस वगैरह होता है, ठीक है। Okay, so this is the cross section of leaf. Now अब हम बात करेंगे गैसेस एक्सचेंज इन प्लांट, ठीक है। देखो क्या होता है, स्टोमेटा के थ्रू हम लोग गैसेस एक्सचेंज करते हैं, ठीक है। स्टोमेटा के थ्रू हम लोग पानी का भी रिमूवल करते हैं, which is called as transpiration, पढ़ेंगे उसके बारे में। अब देखो क्या होता है, this is the stomata. Stomata में होती है गार्ड सेल, ये जो येलो येलो आपको दिखाई दे रही है, this is called as guard cell. अब गार्ड सेल कैसी होती है बच्चों, ध्यान से समझना। गार्ड सेल कैसी होती है, गार्ड सेल होती है ऐसी, देखो गार्ड सेल कैसी होती है ऐसी। अभी ये कोई भी चीज एक्सचेंज नहीं कर रही है, पर धीरे धीरे गार्ड सेल, अभी ये फ्लैसिड कंडीशन में, जब नॉर्मल कंडीशन में है ना तो इसको हम कहते हैं मेरे लाल फ्लैसिड कंडीशन है, ठीक है। फ्लैसिड, कुछ नहीं हो रहा अभी इसमें, फ्लैसिड कंडीशन, ठीक है। स्टोमेटा बंद है, ये जो छेद होता है ना इसको स्टोमल पोर कहते हैं और इसी से एक्सचेंज होता है। अब धीरे धीरे इसमें पानी बढ़ता जाएगा, भरता जाएगा, भरता जाएगा, भरता जाएगा और ये ऐसे खुल जाएँगे, ठीक है। गार्ड सेल ऐसे हो जाएँगे, ठीक है। इसको कहते हैं टर्जिड कंडीशन। तो गार्ड सेल में जब पानी भर जाता है तो ऐसे फैलती जाती है और टर्जिड कंडीशन में हो जाती है और फिर ये छेद बड़ा हो जाता है स्टोमल पोर, और यहाँ से आप पानी भी बाहर निकाल सकते हैं, which is called as transpiration, और गैसेस का भी एक्सचेंज कर सकते हैं, ठीक है। ऑक्सीजन कहाँ से बाहर निकालोगे, यहीं से तो बाहर निकालोगे प्लांट से। कार्बन डाइऑक्साइड कहाँ से लोगे, यहीं से तो लोगे, काहे के लिए, फोटोसिंथेसिस के लिए, ठीक है। चलो अब आपसे मैं एक क्वेश्चन बता दूँ, मैं आपके उसमें पूछा गया है कि बताइए फोटोसिंथेसिस के लिए हमको कौन-कौन से रॉ मटेरियल चाहिए। ये बता दूँ मैं आपके एनसीईआरटी का सोल्यूशन बता दे रही हूँ मैं, आपको कौन-कौन से रॉ मटेरियल चाहिए हैं। तो आपको चाहिए है व्हाट अ मनी प्लांट, आपको चाहिए व्हाट अ मनी प्लांट। कैसे देखें, व्हाट अ मनी प्लांट से कैसे लिखोगे, व्हाट से लिखो वाटर, ठीक है, वाटर लिखो, ठीक है, वाटर लिखो, व्हाट अ मनी प्लांट, तो एम मनी लिख देती हूँ ना ऐसे, मनी प्लांट कैसे लिखूं यार, मनी प्लांट, मनी प्लांट, ठीक है, ऐसा चाहिए। व्हाट अ मनी प्लांट से याद रखो, रॉ मटेरियल पूछा जा सकता है फोटोसिंथेसिस का, तो मनी से याद रखो मेरे लाल, मेरे बच्चों, मेरे हरे पीले नीले गुलाबी, देखो मैग्नीशियम, ठीक है। एन से याद रखोगे नाइट्रोजन, आई से याद रखोगे आयरन, और पी से याद रखोगे फास्फोरस। और भी हो सकते हैं पर तुम्हारी एनसीईआरटी में यही दिया हुआ है, तो याद रखेंगे व्हाट अ मनी प्लांट, तो व्हाट से वाटर, एम से मैग्नीशियम, एन से नाइट्रोजन, आई से आयरन, पी से फास्फोरस। तो याद रखना these are, these are the raw material of the photosynthesis, so you have to remember कि कौन-कौन सी चीजें आप इस्तेमाल करोगे व्हाट अ मनी प्लांट से, ठीक है। यह क्वेश्चन आ सकता है, फिर मुझे बोलना मत कि मैडम आपने बताया नहीं और हम कहाँ चले जाए, हमें बनता ही नहीं है, ये हमको पढ़ाया नहीं गया, धूम तना ना ना ना, ऐसा नहीं करना है अपने को, ठीक है। चलो कैसे एक्सचेंज हो गया, किस तरीके से करते हैं, कैसे ओपन होता है। Now let's start with the heterotrophic nutrition. Heterotrophic nutrition में मैंने पीछे अमीबा लगा रखा है। हेटेरोट्रॉफिक nutrition वो nutrition होता है जिसमें हम किसी के ऊपर डिपेंड करता है, आ जा मैं तुझे खा लूं, ठीक है। तो हेटेरोट्रॉफिक nutrition में हम किसी के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं, ठीक है। चलिए देखें कैसे होता है। हेटेरोट्रॉफिक nutrition कितने प्रकार का हो सकता है बच्चों, ठीक है। हेटेरोट्रॉफिक nutrition इतने प्रकार का हो सकता है। सैप्रोफाइटिक, सैप्रोफाइटिक nutrition कौन सा होता है? सैप्रोफाइटिक nutrition वो nutrition होता है जिसमें हम डेड एंड डिकेइंग चीजों के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं, जैसे कि फंगस और बैक्टीरिया। फंगस और बैक्टीरिया किसी भी चीज को सड़ा देते हैं, कॉम्प्लेक्स चीजों को पहले सड़ाते हैं, सिंपल करते हैं और फिर nutrition लेते हैं उससे। तो ये होता है हेटेरोट्रॉफिक। इनने खुद थोड़ी बनाया, इनको पहले इन्होंने सड़ा सड़ा के लिया ना, तो दूसरों के ऊपर डिपेंडेंट हैं। फंगस हो गया, बैक्टीरिया हो गया, ठीक है। उसके बाद पैरासाइटिक, मैं तुझे खा जाऊंगा और मतलब मैं तेरा खून चूसता रहूंगा पर तुझे पता ही नहीं चलेगा। तो पैरासाइटिक nutrition वो nutrition होता है जिसमें हम किसी के ऊपर डिपेंडेंट हैं, उससे nutrition लेते जाते हैं विदाउट किलिंग देम, ठीक है। We are continuously taking the nutrition from others without killing them. मैं तुझे मारेगा नहीं पर तेरा पूरा nutrition ले लेगा, ठीक है। तो इसका एग्जाम्पल है लीच, जोक, ठीक है, लाइस, जुए, वॉर्म्स, जो पेट में कीड़े होते हैं ना बच्चों, जो मीठा खाने के बाद अच्छा दिल में मेरे दर्द डिस्को करते हैं, तो वो यही हैं, वॉर्म्स ही हैं, ठीक है, वो पैरासाइटिक होते हैं। होलोजोइक nutrition क्या होता है? होलोजोइक nutrition का मतलब ये होता है कि हम बाहर से फूड लेते हैं और पूरा डाइजेशन वाइजेशन हम खुद करते हैं, ठीक है। हमको जो है जैसे पैरासाइटिक nutrition हम बना बना के देते जाएंगे वो लेता जाएगा, यहाँ पर मतलब हम डाइजेस्ट कर करके देते जाएंगे, वॉर्म उसको एब्जॉर्ब करते जाएंगे, ठीक है। पर होलोजोइक में कैसा है, हम सिर्फ फूड बाहर से लेते हैं, उसका डाइजेशन, एब्जॉर्प्शन, एक्सक्रीशन हम स्वयं करते हैं। This is called as holozoic nutrition, क्योंकि हम होल फूड खुद खा रहे हैं और खुद सारी प्रोसेस कर रहे हैं। Example is amoeba and humans. Let's start with the amoeba, ठीक है। होलोजोइक nutrition का सबसे बेहतरीन एग्जाम्पल है बच्चों अमीबा। बहुत अच्छा है, मुझे तो बड़ा मजा आता है अमीबा को देखने में। मतलब जब भी मैं अपने लैब में रहती हूँ और माइक्रोस्कोप के नीचे अमीबा देखती हूँ तो इतना प्यारा उसका मूवमेंट होता है ना। पर, पर अमीबा कोई अच्छी चीज नहीं है, ठीक है। अमीबा से डायरिया होता है, अमीबा से दांतों में हरी हरी जो पायरिया होती है, तो अमीबा जो है अच्छी स्पीशीज नहीं है, ठीक है, इससे कुछ अच्छा नहीं होने वाला। सो अमीबा में जो है nutrition क्या कहते हैं, कैसे होता है वो हम जानेंगे। देखिए सबसे पहले अमीबा में मैं डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन आपको दिखा रही हूँ because we don't have so much time, one shot video तो कंप्लीट करना ना मेरे लाल, ठीक है। तो हमने क्या किया कि हमने एक अमीबा लिया, ठीक है, लिया नहीं वो है फूड पार्टिकल, उसके चारों फूड पार्टिकल है उसके पास, थोड़ा सा ऐसा देखो, ये जो है ये है इसके स्यूडोपोडिया, देखो स्यूडोपोडिया है, इनको गले लगा लिया, आ जा आ जा, आ आ मैं तुझे खा लूंगी, मैं तेरे बच्चे खा लूंगी, बोल रही है ये, ठीक है। तो यहाँ पर फूड आया और उसके बाद इसने ऐसे कैच कर लिया, डन, स्यूडोपोडिया से ऐसे कैच कर लिया और आ मेरे पास आ, ठीक है। उसके बाद इसने क्या किया, ध्यान से समझो, उसके बाद इसने फूड को पूरा क्या कर लिया, ध्यान से समझो, फूड को पूरा अंदर ले लिया। पर ये जिस स्ट्रक्चर में फूड को भरा है ना बच्चों, उस स्ट्रक्चर का नाम है मेरे बच्चों फूड वैक्यूल। क्या है? फूड वैक्यूल। समझो बात को, इसके पास, अमीबा के पास एक स्पेशल स्ट्रक्चर होता है which is called as food vacuole. तो खाने को ये खिसका के अंदर की ओर कहाँ भर लेता है? फूड वैक्यूल में भर लिया, ठीक है। अब फूड वैक्यूल के अंदर बहुत सारे एंजाइम्स घुसेंगे। डिटेल प्रोसेस पढ़ना है ना मेरे बच्चों, तो आप ना वो वाले लेक्चर्स लगा लो जो मेरे डिटेल वाले हैं, ठीक है। अभी आपके पास टाइम कम है तो मैं ऐसे पढ़ा दे रही हूँ, ठीक है। अब इस फूड वैक्यूल के अंदर बहुत सारे क्या घुसेंगे बच्चों? एंजाइम्स। क्या घुसेंगे? एंजाइम्स, ठीक है। ये एंजाइम्स, एंजाइम क्या होते हैं? एंजाइम बायोकैटलिस्ट होते हैं। एंजाइम किसी भी चीज को तोड़ भी सकते हैं, किसी भी चीज को बना सकते हैं। तो हम nutrition में कौन से एंजाइम यूज करेंगे? जो किसी भी चीज को तोड़ते हैं, ठीक है। डाइजेशन में डेफिनेशन भी लिखी हुई है, तो साथ ही साथ अपन डिकोड सारा कर दे रहे हैं। तो आपके फूड वैक्यूल में सारे क्या घुसेंगे बच्चों? एंजाइम, और उस फूड को क्या कर देंगे? अच्छे से डाइजेस्ट कर देंगे, ठीक है। और फिर पूरा जो डाइजेस्टेड फूड है ना, वो फूड वैक्यूल से बाहर निकलेगा। अमीबा की पूरी जो सेल वॉल है उसे क्या करेगी? एब्जॉर्ब करेगी। आजा मैं तुझे पी लूं, ठीक है। तो फूड वैक्यूल क्या करेगा? उस डाइजेस्ट किया उसने अच्छे से, जो पूरा डाइजेस्ट हो गया फूड वैक्यूल के अंदर, उसके बाद डाइजेस्टेड फूड को वो बाहर निकालेगा। अब हो गया एब्जॉर्प्शन, अब होगा एसिमिलेशन। ना बहुत सारे बच्चों को एसिमिलेशन में प्रॉब्लम होता है। What is the assimilation? Assimilation कुछ नहीं है बच्चों, it is the process of obtaining energy by the absorbed food. अब जैसे खाने को हमने एब्जॉर्ब किया, एब्जॉर्ब करने के बाद हमने उसको सेल, सारी सेल्स को दिया, सेल्स उस फूड को जो उसने एब्जॉर्ब किया, जो न्यूट्रिएंट एब्जॉर्ब किया, उसको तोड़ तोड़ के उससे एनर्जी निकालेगी। This process is called as assimilation. जो बचा कुछ है उसको रिमूव कर देगी, ठीक है। समझ में आ गई बात? So assimilation is the process of obtaining energy from the nutrient. Absorption is the process of absorbing the nutrient from the, uh, food vacuole to the cell. Now what is the digestion? Digestion is the process by which we convert the bigger molecule into the smaller molecule. Done. So ingestion is the process by which we take our food. Our मतलब अमीबा, ठीक है। सो इंजेशन हो गया, डाइजेशन हो गया, एब्जॉर्प्शन हो गया, एसिमिलेशन हो गया, इजेशन। ये भूलना नहीं है एसिमिलेशन क्या है, the process of obtaining energy from the absorbed food, ठीक है। चलो ह्यूमन पढ़े। अब तुम कैसे खाएगा, तुम कैसे पचाएगा, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है। अमीबा का तो पढ़ लिया तुमने, सेम वैसा ही अपने साथ भी चलता है। सबसे पहले डाइजेशन, पहले इंजेशन, फिर डाइजेशन, फिर एब्जॉर्प्शन, फिर एसिमिलेशन और इजेशन, ठीक है। ये अपने साथ भी सेम टू सेम है, इसीलिए हम लोग अमीबा का पहले पढ़ते हैं। अमीबा और ह्यूमन बीइंग दोनों होलोजोइक nutrition के ही एग्जाम्पल हैं, ठीक है। होलोजोइक मतलब पूरा खाया, खुद सारे काम स्वयं खुद किए, ठीक है।
सो, ये है ह्यूमन बीइंग का, ये ह्यूमन बीइंग का डायग्राम जो है ये एनसीईआरटी से मैंने उठाया है। इसमें बहुत सारे आपको पार्ट दिख रहे होंगे, मैं उनको एक एक करके एक्सप्लेन करती हूँ। सो let's start. आपका डाइजेशन जो है वो कहाँ से स्टार्ट होता है, आप बिल्कुल ध्यान से समझना, बिल्कुल कुर्सियों की पेटियां बांध लो, बिल्कुल कहानी सुनो ध्यान से। देखो जब तक तुम सुनोगे नहीं, मैंने सब कुछ पढ़ा दिया है ऑलरेडी, ऑलरेडी हमने सब कंप्लीट कर लिया है, पर अब थोड़ा ज़्यादा तेज चलेंगे क्योंकि वन शॉट में हमें सब कुछ कंप्लीट करना है। बहुत बड़ा चैप्टर है, डेढ़ दो घंटे में कंप्लीट हो जाए अच्छी बात है ना, तो थोड़ा शांति से सुनो बस क्या बोल रही हूँ। सो डाइजेशन जो है वो माउथ से स्टार्ट होता है। आपके पूरे पूरा जो बॉडी है ना उसके सेंटर पर आपके पास एक कैनाल है which is called as alimentary canal. Alimentary canal का जो लेंथ होता है वो सिक्स टू नाइन मीटर्स तक हो सकता है, डिपेंड करता है कि आपका हाइट कितना है। अगर आपका हाइट बहुत ज़्यादा है तो एलिमेंट्री कैनाल की लेंथ भी ज़्यादा होगी, अगर आपकी हाइट छोटी है तो एलिमेंट्री कैनाल की लेंथ छोटी होगी, ठीक है। अब एलिमेंट्री कैनाल जो है वो शुरू कहाँ से होती है? माउथ से, और खत्म कहाँ पर होती है? एनस पे। समझ में आ गई बात? एलिमेंट्री कैनाल <clears throat> शुरू होती है माउथ से और खत्म होती है एनस पे, ठीक है। चलो अब हम शुरू करते हैं एक एक करके इसके part. So let's start with the mouth, ठीक है। फटाफट यूं करेंगे अपन, ऐसे Biology अपन सीखेंगे एकदम ऐसे, ठीक है, टंग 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 घूमते फिरते Biology पढ़ाते फिरोगे। चलो, सो माउथ में क्या होता है? माउथ जो है हमारा एलिमेंट्री कैनाल का फर्स्ट पार्ट है। जब हम अपना मुंह खोलते हैं आ, तो ऐसे जो आ, ऐसे अंदर का होल दिख रहा है ना, इसको कहते हैं बकल कैविटी, ठीक है। Mouth guarded by the lips, mouth के अंदर क्या होती है? Buccal cavity. It is the buccal cavity. देखो ध्यान से, आ, ठीक। बकल कैविटी में क्या क्या होता है बताइए? बकल कैविटी में होते हैं दांत। दांत काहे के लिए होते हैं? चबाने के लिए, चबड़ चबड़ चबड़, ठीक है। उसके बाद क्या होते हैं आपके पास बकल कैविटी में? टंग। टंग किस काम के आती है? टंग मस्कुलर स्ट्रक्चर है जो कि बोलने का काम आती है। टंग मिक्सिंग के काम आते हैं। टंग में छोटी छोटी मसल होती है जो कभी थकती नहीं है, ठीक है। उसके बाद क्या होता है बकल कैविटी में? पैलेट होता है, ठीक है। हार्ड, जीभ ऊपर लगाओ हार्ड पैलेट, पीछे लगाओ सॉफ्ट पैलेट, ठीक है। ये कहानी हो गई, माउथ इज कंप्लीट. आपके एनसीईआरटी में यही दिया हुआ है। उसके बाद <clears throat> उसके बाद जब हम खाने को चबाते हैं चबड़ चबड़ चबड़, तो उसके बाद हम क्या करते हैं? खाने को निगलते, ठीक है। तो ये कौन सा मूवमेंट है बच्चों? This is the peristaltic movement. समझ में आई बात? खाने को pushing movement is called as peristaltic movement. तो खाने को जब आपने चबाया, उसको निगला, निगल कर अंदर लिया, तो आपने धक्का मारा ना खाने को, तो this is called as peristaltic movement. Peristaltic movement जो होता है ये सब जगह होता है, स्टमक से इंटेस्टाइन की ओर होता है, ढकेलने का प्रोसेस इज पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट। तो जब आप ये ऐसे करते हो तो ये पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट है, डन, ठीक है। So teeth crushing and tasting of food, ठीक है। टीथ टेस्टिंग तो भैया टंग का काम है, यहाँ पे आप लोग टेस्टिंग तो टंग का काम है, ठीक है। टंग से क्या बोलते हो? टंग मूव करवाती है, टंग आपका बगल कैविटी क्लियर करवा क्लीन करवाती है। कुछ फंसा है दांतों में, कौन करवाता है? टंग करवाता है। टंग बोलने में मदद करवाता है, टंग आपका टेस्ट में मदद करवाता है। सर टिप से क्या लगता है बताओगे मुझे? टिप से आपको लगता है स्वीट, बाजू से क्या लगता है सॉर सॉल्टी, पीछे से लगता है बिटर, होता है ना टंग में, ठीक है। उसके बाद हम आते हैं कहाँ पर, आपके <clears throat> जब आप खाना चबाते हैं तो आपने देखा होगा कि आपका खाना जो है वो मॉइस्ट होता है, वेट होता है, सो गोल गोल हो जाता है, बोलस कहते हैं उसको, ठीक है, सिर्फ गीला गीला हो जाता है। कैसे हो जाता है? क्योंकि आपके डिफरेंट डिफरेंट पार्ट में, एक जीभ के नीचे, एक जॉ के पीछे, कान के पीछे होती हैं सलाइवरी ग्लैंड्स, ठीक है। सलाइवरी ग्लैंड्स निकालती हैं सलाइवा, ठीक है, ओके, तो इसको याद रखो, थलाइवा। सलाइवरी ग्लैंड निकालती हैं सलाइवा। सलाइवा में होता है बहुत सारा पानी और एंजाइम, ये खाने को चिकना बनाता है, ठीक है, चिकनी चमेली बना देता है, और उसके बाद खाना जो है वो बिल्कुल मिक्स हो जाता है और गोल गोल बन जाता है। इसके अंदर जो एंजाइम्स होते हैं उसमें एक बहुत ही स्पेशल टाइप का एंजाइम है जिसका नाम है सलाइवरी अमाइलेस। सलाइवरी अमाइलेस को हम टाइलिन भी कहते हैं। क्या कहते हैं? टाइलिन भी कहते हैं। सलाइवरी अमाइलेस क्या करता है? स्टार्च को माल्टोज में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। माल्टोज क्या है? एक डाइसैकेराइड है, या इसको आपकी एनसीईआरटी शुगर कहती है, ठीक है। तो 30% स्टार्च को हम माउथ में ही माल्टोज में कन्वर्ट कर लेते हैं, पर अभी माल्टोज को हमें ग्लूकोज में कन्वर्ट करना है, क्योंकि डाइजेस्टिव सिस्टम का मेन ऑब्जेक्टिव है कि हर चीज को एकदम जब तक आप तोड़ेगा नहीं तब तक मानेगा नहीं, ठीक है, एकदम सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करना है। कार्बोहाइड्रेट का सबसे सिंपलेस्ट फॉर्म ग्लूकोज है, प्रोटीन का सबसे सिंपलेस्ट फॉर्म अमाइनो एसिड है, और फैट का सबसे सिंपलेस्ट फॉर्म है फैटी एसिड और ग्लिसरॉल। जब तक आप इनमें नहीं तोड़ लोगे तब तक आप एब्जॉर्ब नहीं कर सकते, और इन सब चीजों का फाइनल जहां कहां पे टूटते हैं सारे, स्मॉल इंटेस्टाइन में। तो किसी भी चीज का फाइनल डाइजेशन स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है। ये जो माल्टोज है इसे ग्लूकोज में कन्वर्ट करना है, पर हम स्मॉल इंटेस्टाइन में करेंगे, ठीक है। चलो उसके बाद ये लिख दिया, समझ गए नाउ। <clears throat> उसके बाद पेरिस्टालसिस से तो अपन ने क्या किया, खाना खाया, चबाया टंग से, मिक्स किया, सलाइवा मिलाया, स्टार्च डाइजेस्ट किया, पेरिस्टालसिस पेरिस्टालसिस मूवमेंट से उसको नीचे लेके आए। जब नीचे लेके आए तो खाना आपका कहाँ पर आया, ईसोफेगस पे आया। ईसोफेगस में एक पाइप है जो कि खाने को कंडक्ट करती है, कोई एंजाइम नहीं निकालती, कोई डाइजेशन नहीं कराती, सिर्फ पास करती है फूड को। उसके बाद आपका जो फूड है वो स्टमक में आया, ठीक है बच्चों। अब आपका फूड कहाँ पर आ गया बच्चों, ध्यान से देखना, अब आपका फूड आ गया है स्टमक में, ध्यान से देखते जाना बिल्कुल जो मैं कह रही हूँ, ठीक है। अब आपका फूड स्टमक में आ गया है, ठीक है, ध्यान से देखो क्या बोल रही हूं मैं। अब आपका फूड कहां पर आ गया है, अब आपका फूड आ गया स्टमक में, ठीक है, ध्यान से देखना क्या बोल रही हूं मैं। अब यहां पर देखो ध्यान से, आपके स्टमक में क्या होता है, आपका स्टमक कैसा दिखाई दे रहा है फटाफट से बताऊंगी। स्टमक एक पाउच लाइक स्ट्रक्चर होता है, स्टमक की वॉल मस्कुलर वॉल होती है। कैसी होती है बच्चों? मस्क्यूलर वॉल होती है स्टमक की, ठीक है। अब ऊपर से ये क्या है आपका, ईसोफेगस है ये आपका। अब ऊपर से खाना जो है हम नीचे लेकर आ रहे हैं, खाना यहाँ पर आ गया है। अब ये जो मस्कुलर वॉल है ना, ये ऐसे ऐसे कॉन्ट्रैक्ट हो होके खाने की क्या करेगी, मिक्सिंग, ठीक है, क्या करेगी भैया, मिक्सिंग करेगी, ठीक है। उसके बाद अब आपको ध्यान समझना है कि इनकी ये जो वॉल है ना, यहाँ पर होती है स्फिंक्टर।
ध्यान से समझना। देखो यहाँ पर क्या होता है, स्फिंक्टर आपके एनसीईआरटी में दिया हुआ है। स्फिंक्टर क्या करते हैं, अगर खाना यहाँ से यहाँ आ गया है तो ऊपर जाने के चांसेस बहुत कम होते हैं। अगर हाँ, खाना नीचे स्मॉल इंटेस्टाइन की ओर चला गया है तो वापस आने के चांसेस कम रहते हैं। अंटिल आपको बहुत एसिडिटी हो रही हो तो एचसीएल ऊपर जा रहा हो, अंटिल आपको उल्टी हो रही हो, दस्त लग रहे हो तो बात अलग है, ठीक है। नॉर्मल कंडीशन में sphincter prevent the back flow of food. उसके बाद ये जो स्टमक होता है ये क्या निकालता है, ये निकालता है गैस्ट्रिक जूस। स्टमक क्या निकालता है बच्चों, गैस्ट्रिक जूस निकालता है। गैस्ट्रिक जूस में क्या होता है, एचसीएल होता है। गैस्ट्रिक जूस में होता है आपका एंजाइम। मेनली कौन सा एंजाइम होता है, होते तो दो तीन है, पर मेनली आपके एनसीईआरटी बोलती है पेप्सिन, ठीक है। पेप्सिन जो है ये किसको डाइजेस्ट करता है, प्रोटीन को डाइजेस्ट करने का काम करता है, पर प्रोटीन का भी पूरा डाइजेस्ट नहीं करता, पार्शियल डाइजेशन होता है, ठीक है। क्योंकि कंप्लीट डाइजेशन तो कहां पर करोगे प्रोटीन का, बताया मैंने आपको, स्मॉल इंटेस्टाइन में, ठीक है, डन। और इसमें होता है म्यूकस। क्या होता है भैया मेरे, म्यूकस। नाउ आपसे आपके एनसीईआरटी में क्वेश्चन दिया हुआ है कि what is the function of HCl। देखो ये जो पेप्सिन होता है ना, वो सबसे पहले किस फॉर्म में होता है आपको पता है? पेप्सिन जो होता है, जो आपका पेप्सिन होता है वो किस फॉर्म में होता है, पेप्सिनोजन के फॉर्म में, ठीक है। पहले ये इनएक्टिव रहता है, जब तक खाना नहीं आया ना, ये बोल रहा है मैं काय के लिए काम करूं, पहले मैं इनएक्टिव रहूंगा। फिर क्या होगा कि इस पर एच, जैसे ही खाना आएगा वैसे इस पर एचसीएल एक्ट करेगा और वो किस में कन्वर्ट कर देगा, पेप्सिन में इसे कन्वर्ट कर देगा या एक्टिव कर देगा। तो आपका एचसीएल का फंक्शन क्या है कि वो एंजाइम जो इनएक्टिव है उसे एक्टिव करता है ताकि हम प्रोटीन का डाइजेशन कर सके। पर प्रोटीन का हम पार्शियल डाइजेशन ही करेंगे क्योंकि कंप्लीट डाइजेशन हम स्मॉल इंटेस्टाइन में करते हैं। प्रोटीन को हम अमाइनो एसिड जो कि सिंपलेस्ट यूनिट होती है प्रोटीन की, उसको स्मॉल इंटेस्टाइन में ही तोड़ते हैं, ठीक है। ये कहानी सबको क्लियर हो गई। सो एचसीएल जो है कोई खाने से कोई गंदी आती है उसको भी साफ करता है। एचसीएल जो होता है वो एंजाइम को एक्टिव करता है ताकि प्रोटीन का डाइजेशन कर सके। तो ये एचसीएल के फंक्शन होता है। एचसीएल एनवायरनमेंट को एसिडिक बनाता है, स्टमक का वन से टू तक पीएच होता है स्टमक का, ठीक है, तो एसिडिक बनाता है। उसके बाद म्यूकस, ठीक है। अब एचसीएल जो है वो इस पर अटैक कर सकता है ना वॉल पर, इसको इरोड कर सकता है। कई बार एसिडिटी होती है, अरे मेरे पेट में बहुत जलन हो रही है, बोलते हो कि नहीं बोलते हो? तो जो म्यूकस होता है ये कुछ नहीं है, स्टिकी पानी जैसा सब्सटेंस होता है जो स्टमक को की वॉल को एचसीएल के अटैक से बचाता है। एचसीएल का फंक्शन क्लियर हो गया, क्या क्या है बताइए? बैक्टीरिया का किल करता है, फूड में एंजाइम्स को एक्टिव करता है, पीएच एसिडिक बनाता है, mucus prevent the wall of stomach from the HCl. Done, we are done with the stomach. Now stomach पढ़ लिया हम लोगों ने। Mixing of food with the gastric juice, secreted gastric juice कहां से निकलता है? गैस्ट्रिक ग्लैंड से, ठीक है। ये जो स्टमक होता है, जो गैस्ट्रिक जूस निकाल रहा है, यहाँ पर होती है गैस्ट्रिक ग्लैंड्स। इन गैस्ट्रिक ग्लैंड से ही गैस्ट्रिक जूस निकलता है बच्चों, ठीक है, ठीक है। जूस निकाल रहे हो क्योंकि इसमें, इस गैस्ट्रिक जूस में होते हैं एंजाइम जो कि ग्लैंड निकालती है, ठीक है, डन।
उसके बाद स्फिंक्टर समझ गए। अब स्फिंक्टर जो है वो खाने को, स्फिंक्टर के जो है रिलीज होगा और उसके बाद खाने को हम कहाँ भेजेंगे, उसके बाद खाने को हम भेजेंगे आपकी स्मॉल इंटेस्टाइन में। पर कहानी ये है कि आपका जो स्मॉल इंटेस्टाइन है वो क्या-क्या रिसीव करता है, ठीक है, ये भी फटाफट से समझा देती हूँ मैं यहाँ पे। आपका जो स्मॉल इंटेस्टाइन है बच्चों वो क्या-क्या रिसीव करता है, ओके। सो मान लो ये मैंने आपकी स्मॉल इंटेस्टाइन बना दी है, ठीक है, okay, this is your small intestine. ध्यान से देखो, ये आपकी स्मॉल इंटेस्टाइन है। अब ये क्या क्या रिसीव करती है, देखो सबसे पहले तो ये खाना रिसीव करती है स्टमक से, ठीक है, ये भोजन कहाँ से रिसीव करती है, स्टमक से, डन। पर स्टमक से जो भोजन आ रहा है वो कैसा है, हाईली एसिडिक। हम समझो ध्यान से, एनसीईआरटी डिकोड कर रही हूँ, वो क्या है, हाईली एसिडिक, हाईली एसिड। अब स्मॉल इंटेस्टाइन के पास भी क्या होती हैं, ग्लैंड्स। स्मॉल इंटेस्टाइन के पास भी ग्लैंड्स होती हैं जो क्या निकालती हैं, इंटेस्टिनल जूस। क्या निकालती हैं भैया, इंटेस्टिनल जूस, ठीक है। अब देखो ध्यान से, अब साथ ही साथ ये जो स्मॉल इंटेस्टाइन है ये क्या रिसीव करती है, स्मॉल इंटेस्टाइन रिसीव करती है पैंक्रियाटिक जूस, ठीक है, this is the pancreas, okay, ठीक है, पैंक्रियाटिक जूस। स्मॉल इंटेस्टाइन क्या क्या रिसीव करती है बच्चों, पैंक्रियाटिक जूस, और साथ में क्या रिसीव करती है, ये रिसीव करती है आपका bile juice from the liver, ठीक है। क्यों रिसीव करती है लीवर, ये यहां से क्या आ रहा है, बाइल जूस। ध्यान से देखो क्या कर रही हूं मैं। अब क्या हुआ, दोनों देखो ये दोनों एक ही साथ एक ही नली से जुड़ के निकलते हैं दोनों जूस, ठीक है। अब देखो स्टमक से जो खाना आप ला रहे हो बहुत एसिडिक है, जल रहा है, जलता है जिया, ठीक है, जल रहा है बहुत ज्यादा, ठीक है। अब देखो ये जो पैंक्रियाटिक जूस है ना, इसमें बहुत सारे एंजाइम्स होते हैं। क्या होते हैं, एंजाइम्स। कौन सा एंजाइम होता है, ट्रिप्सिन होता है, ठीक है, और कौन सा होता है, लाइपेज होता है। लाइपेज क्या डाइजेस्ट करता है, लिपिड को डाइजेस्ट करता है। ट्रिप्सिन किसको डाइजेस्ट करता है, प्रोटीन को डाइजेस्ट करता है। पर ये दोनों कब एक्टिव होते हैं, एक्टिव एट बेसिक पीएच। समझ में आई बात, एक्टिव एट बेसिक पीएच, ठीक है। कब एक्टिव होते हैं, बेसिक पीएच पे। पर खाना जो आप ऊपर से ला रहे हो बहुत एसिडिक है, तो हम उस पर क्या, खाने में क्या मिक्स करते हैं बताओ, खाने में हम मिक्स कर देते हैं बाइल जूस, ठीक है। बाइल जूस एक तो खाने को जो आ रहा है जो एसिडिक है वो हाई एल्कलाइन बना देता है, बेसिक बना देता है। और बेसिक बनाने के साथ साथ ये जो एंजाइम्स हैं आपके पेंक्रियाटिक जूस के, ठीक है, पेंक्रियास क्या निकालता है, पेंक्रियाटिक जूस निकालता है। पेंक्रियाटिक जूस में एंजाइम्स होते हैं, ये एंजाइम बेसिक पीएच पे ही काम करते हैं। तो सबसे पहले जो खाना आ रहा है उसे बेसिक बनाओ। हम बेसिक कैसे बनाएंगे, हम बेसिक बनाएंगे by the addition of bile juice. तो स्मॉल इंटेस्टाइन में साथ में ही पेंक्रियाटिक जूस के साथ और क्या निकलता है, बाइल जूस निकलता है। बाइल जूस के दो फंक्शन है। पहला बाइल जूस का फंक्शन ये है कि जो स्टमक वाला खाना है उसको एल्कलाइन बनाओ, ताकि इंटेस्टिनल जूस के अंदर भी जो एंजाइम है वो भी काम कर सके और साथ ही साथ जो आपके पेंक्रियाटिक जूस में जो एंजाइम है वो भी काम कर सके। खाना बेसिक हो गया। दूसरा, अच्छा लीवर के बारे में यहीं पे एक्सप्लेन कर देती हूँ मैं। जो ये लीवर है ना, ये निकालता है बाइल, ठीक है। बाइल के फ-, दो फंक्शन मैंने आपको बताए।
एक तो ये फूड को एल्कलाइन बना देता है ताकि इस पर पेंक्रियाटिक जूस काम कर सके, उसके एंजाइम, और इंटेस्टिनल जूस के एंजाइम काम कर सके। साथ ही साथ ये फैट का इमल्सिफिकेशन करता है। क्या करता है बच्चों? फैट का इमल्सिफिकेशन करता है, मतलब बड़े फैट के टुकड़ों को छोटे-छोटे फैट के टुकड़ों में तोड़ देता है। और इन छोटे फैट के टुकड़ों को और छोटे-छोटे टुकड़ों में कौन तोड़ता है? लाइपेज। लाइपेज किसका एंजाइम है? आपके पेंक्रियाटिक जूस का एंजाइम है, ठीक है। समझ में आया बात? बाइल जूस का काम क्या है? बाइल जूस का काम है फूड को पहले अल्कलाइन बनाओ ताकि उस पर सारे जो पेंक्रियाटिक जूस के एंजाइम है वो काम कर सके। ट्रिप्सिन खाने के प्रोटीन को तोड़ेगा इनटू द स्मॉल इंटेस्टाइन, और लाइपेज जो है वो किसको तोड़ेगा वो समझो। बाइल का दूसरा काम है तो फैट के बड़े मॉलिक्यूल को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ो ताकि इस छोटे टुकड़े पर ये लाइपेज काम करके उसे और छोटा कर दे, क्योंकि इतने बड़े टुकड़े पर डायरेक्ट लाइपेज नहीं काम कर पाएगा, इसलिए बाइल के जो सॉल्ट होते हैं उसे छोटे टुकड़े में कर देता है और लाइपेज जाके और छोटा कर देता है, जिससे इसका एब्जॉर्प्शन आसान हो जाता है। अब इंटेस्ट, ठीक है, ये समझ गया पेंक्रियाट। तो इंटेस्टाइन में क्या क्या रिसीव कर रहे हो? स्टमक से फूड, पेंक्रियास से पेंक्रियाटिक जूस और लीवर से बाइल, ठीक है। बाइल फूड को अल्कलाइन कर देगा और फिर तुरंत ही जो पेंक्रियाटिक जूस के एंजाइम है वो काम करना शुरू कर देंगे। ट्रिप्सिन तोड़ने लगेगा प्रोटीन को, साथ ही साथ बाइल जो है वो इमल्सिफिकेशन करने लगेगा फैट को, और फिर पेंक्रियाटिक जूस का जो लाइपेज है वो लिपिड को तोड़ना शुरू करेगा, उसको और छोटा कर देगा। डन। और अगर आप अब ये डन हो गया, और उसके बाद, उसके बाद क्या होगा वो देखो, पहले इतना पढ़ ले। So let's start with the where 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 we are, ठीक है। चलिए, तो हम लोग इंटेस्टाइन में क्या क्या रिसीव कर रहे हैं? इंटेस्टाइन में हम रिसीव कर रहे हैं लीवर को, लीवर के जूस को, ठीक है। लीवर के जूस क्या निकाल, लीवर क्या निकाल रहा है? बाइल जूस निकाल रहा है। सबसे लार्जेस्ट ग्लैंड होती है लीवर। ये क्या करता है? इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट करता है। इतने बड़े फैट को इतना बड़ा कर देता है, इतने बड़े बड़े कर देता है ताकि उस पर फैट को डाइजेस्ट करने वाला एंजाइम काम कर सके, नहीं तो इतने बड़े फैट पर नहीं काम करता, ठीक है ना। उसके बाद गॉल ब्लैडर है। गॉल ब्लैडर का काम ये होता है, हालांकि एनसीईआरटी में दिया नहीं है, but let me explain you. By gall bladder का काम ये होता है कि जो थोड़ा बहुत जो बाइल है वो उसको किसको दे देता है? गॉल ब्लैडर को। वैसे तो सब दे ही रहा है स्मॉल इंटेस्टाइन को, पर थोड़ा सा दे देता है किसको? गॉल ब्लैडर को। ले तू भी ले ले। गॉल ब्लैडर उसको गाढ़ा करता है और फिर वो भी इंटेस्टाइन में उसे भेज देता है। इससे फैट का डाइजेशन और अच्छा हो जाता है। ओके, उसके बाद हम आते हैं, और स्मॉल इंटेस्टाइन और क्या रिसीव कर रही थी? स्मॉल इंटेस्टाइन रिसीव कर रही थी पेंक्रियाटिक जूस को, ठीक है। ओके, पेंक्रियाटिक जूस क्या करती है? पेंक्रियाटिक जूस में को भी, वो भी खाने को अल्कलाइन बनाती है, बाइल भी खाने को अल्कलाइन बनाता है। साथ ही पेंक्रियाटिक जूस में होता है ट्रिप्सिन जो कि प्रोटीन को डाइजेस्ट करता है, और साथ में होता है आपका पेंक्रियाटिक जूस में लाइपेज, जो हमने फैट का इतना बड़ा से इतना बड़ा किया था बाइल सॉल्ट की मदद से, अब उसको हम इतने से इतने इतने में कन्वर्ट करेंगे by the help of lipase, ठीक है। डन डन डन, ठीक है। अब आपकी इंटेस्टाइन जो है ये भी क्या निकालती है? इंटेस्टिनल जूस निकालती है। इंटेस्टिनल जूस में भी बहुत सारे एंजाइम्स होते हैं जो फाइनल डाइजेशन करते हैं, ठीक है। क्या करते हैं? फाइनल डाइजेशन करते हैं। ये ग्लूकोज में कन्वर्ट कर देते हैं कार्बोहाइड्रेट को, ये अमाइनो एसिड में कन्वर्ट कर देते हैं थोड़े कॉम्प्लेक्स प्रोटीन्स को, और ये फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में कन्वर्ट कर देते हैं आपके छोटे मोटे लिपिड्स को। तो इंटेस्टिनल जूस का काम है ये करना, सबको फाइनल फॉर्म में लाओ और अब हम इसे एब्जॉर्ब करेंगे, ठीक है। सो पेंक्रियाटिक जूस का काम भी डाइजेशन है, इंटेस्टिनल जूस का भी काम डाइजेशन है। पेंक्रियाटिक जूस डाइजेस्ट करता है, पर फाइनल डाइजेशन किसकी मदद से हो जाएगा? इंटेस्टिनल जूस की वजह से, ठीक है, डन। उसके बाद आ जाइए intestine. Intestine is the longest part of the alimentary canal. ये बहुत लंबी होती है पर कॉम्पैक्ट होकर रहती, कम जगह में रहती है, इसलिए आप इसको स्मॉल इंटेस्टाइन कहते हैं, ठीक है। इसका डायमीटर कम होता है इसलिए हम इसको स्मॉल इंटेस्टाइन कहते हैं। जो हर्बीवोर होते हैं उनका स्मॉल इंटेस्टाइन लंबा होता है, जो कार्निवोर होते हैं उनका स्मॉल इंटेस्टाइन छोटा होता है। हर्बीवोर को खाना पचाने में बहुत समय लगता है, इस क्योंकि वो घास फूस खाते हैं, सेलुलोज खाते हैं, इसलिए खाना उनके बहुत देर तक उनके स्मॉल इंटेस्टाइन में रहता है। अपने को क्या है, सब पचा पका पकाया तो अपने को बहुत टेंशन नहीं है, तो अपन कम देर तक, तो क्योंकि ज्यादा देर तक रखते हैं इसलिए ज्यादा लंबी है, ठीक है। स्मॉल इंटेस्टाइन जो है लॉन्गेस्ट पार्ट होता है, कॉइल्ड होती है। ये क्या करती है, यहाँ कंप्लीट डाइजेशन होता है। ये क्या क्या रिसीव कर रही है, stomach, pancreatic juice, bile juice, ठीक है। उसके बाद जब हमने फाइनल डाइजेशन कर लिया, जब हमने क्या कर लिया, फाइनल डाइजेशन कर लिया है, कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज में कन्वर्ट कर लिया है by the help of intestinal juice enzymes, और जब हमने अमाइनो एसिड बना लिए, फैटी एसिड और ग्लिसरॉल बना लिया है, अब इसको हम एब्जॉर्ब करेंगे। जो आपकी स्मॉल इंटेस्टाइन होती है उसमें फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस होते हैं जिन्हें आप कहते हैं विलाई। सारे न्यूट्रिएंट को आप विलाई को दे दो, विलाई लेती जाइए, आ जाओ आ जाओ, और विलाई के चारों तरफ होती है ब्लड सप्लाई, तो सबको न्यूट्रिएंट को किसको दे देती है, ब्लड को, ब्लड पूरे बॉडी में फैला देता है, ठीक है। This is called as absorption, ठीक है। विलाई से आपने एब्जॉर्ब किया और उसके बाद वो जाकर जो भी न्यूट्रिएंट आपने एब्जॉर्ब किया सेल को दे दिया, सेल ने उससे एनर्जी निकाल ली, this is called as assimilation, ठीक है। तो डाइजेशन किसकी वजह से हुआ है, फाइनल इंटेस्टिनल जूस की वजह से। और डाइजेशन इंटेस्टाइन में किसकी वजह से होता है, पेंक्रियाटिक जूस की वजह से। और किसकी वजह से होता है, बाइल सॉल्ट की वजह से। बाइल फैट को छोटा करता है ना, इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट, ठीक है। और जो कुछ भी बच गया उसे स्मॉल लार्ज इंटेस्टाइन में भेज दो, ठीक है। लार्ज इंटेस्टाइन में कोई डाइजेशन नहीं होता, सिर्फ थोड़ा बहुत पानी वगैरह एब्जॉर्प्शन होता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर लार्ज इंटेस्टाइन में हमने खाने को, जो आपका, अगर मैं एनसीईआरटी वाला डायग्राम देखा हूँ आपको, सो लार्ज इंटेस्टाइन में ये कहानी सबको क्लियर हो गई है। लार्ज इंटेस्टाइन में, लार्ज इंटेस्टाइन का ये कोलन पार्ट है, इसमें हम खाने को रखते हैं जो भी वेस्ट है, उसके बाद हम उसे एनस से बाहर कर देते हैं, ठीक है। सो स्टमक क्लियर हो गया, ईसोफेगस क्लियर हो गया, टंग क्लियर हो गया, बकल कैविटी क्लियर हो गया, डायफ्राम पढ़ाऊंगी अभी मैं, गॉल ब्लैडर क्लियर हो गया, स्टोर करता है बाइल को, बाइल डक्ट जो बाइल को लेकर बाहर निकलती है, लीवर पैंक्रियास सारा क्लियर हो गया, done. So this is the nutrition in human being. We are done with the nutrition in human being बच्चों।
ठीक है, this is clear I think. ध्यान से देखना, लेक्चर को बार बार रिवाइज करके देखो, ठीक है। Now let's start with respiration, ठीक है, let's start with respiration. Respiration क्या है? Respiration एक प्रोसेस है जिसमें जो भी न्यूट्रिएंट हमने लिए हैं उसको हमको सेल को देना है और न्यूट्रिएंट को तोड़ तोड़ कर उससे एनर्जी निकालनी है। This is called as respiration. Respiration और ब्रीदिंग में अंतर ये होता है कि ब्रीदिंग is just सांस लो सांस छोड़ो, सांस लो सांस छोड़ो, इसमें कोई न्यूट्रिएंट आप तोड़ नहीं रहे हो। Respiration में you have to break down the nutrient, मेरे लाल, मेरे बच्चों, मेरे हरे पीले नीले गुलाबी, तोड़ना है आपको। This is called as respiration. Let's start. Respiration is a process where body breaks down the glucose with the help of oxygen, ठीक है। अगर अच्छा, ऐसा नहीं है कि आप ग्लूकोज को बिना ऑक्सीजन के ब्रेक डाउन नहीं कर सकते हैं, आप कर सकते हो, पर मेन Respiration क्या है? We have to break down the glucose with the help of oxygen. For what? For the energy यार। चलो आ जाओ आगे देखें। There are two types of respiration बच्चों, एक होता है एरोबिक, एक होता है एनारोबिक। एरोबिक होता है ऑक्सीजन की प्रेजेंस में और एनारोबिक होता है ऑक्सीजन की एब्सेंस में, ठीक। आगे बढ़े, अब देखो ये एनसीईआरटी का डायग्राम है, वो हम अभी समझने वाले। देखो कैसे समझेंगे इसको। ये एक सेल है, देख ध्यान से देखना, ये एक cell, I think it is visible है ना। यार मैं कैसे बनाऊं यार, मुझे समझ में नहीं आ रहा है। चलो आ रहा आ रहा आ रहा है, मुझे सब आ रहा है। कभी कभी तो लगता है आप भगवान है। चलो शुरू करें, ध्यान से देखते जाओ। क्लियर करूं इसको? ये क्लियर हो गया। ध्यान से देखो जो आपके एनसीईआरटी का डायग्राम है, ये मेरी एक सेल है बच्चों, this is my one big cell, oh my gosh, ठीक है। ये एक मेरी बहुत बड़ी सेल है मान लीजिए। अब यहां से यहां ग्लूकोज अंदर आया, ध्यान से समझते जाइए जो आपके एनसीईआरटी कह रही है। ग्लूकोज अंदर आया, ठीक है, ग्लूकोज छह कार्बन का मॉलिक्यूल होता है। ये है आपके सेल का cytoplasm, this is the cytoplasm मेरे बच्चों, ठीक है, this is the cytoplasm, done. उसके बाद आपने ग्लूकोज को किसमें तोड़ा? पायरुविक एसिड में। किसमें तोड़ा बच्चों? पायरुविक एसिड में, डन। पायरुविक एसिड तीन कार्बन का मॉलिक्यूल है, दो मॉलिक्यूल तोड़ोगे, फिर खैर ये जाना जरूरी नहीं, जरूरी नहीं है, छह के तीन तीन कर लो। उसके बाद यहाँ पर है आपके पास माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है, ये है आपके पास माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है, ये है आपके पास माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया। अब पायरुविक एसिड को आप लेके जाओ माइटोकॉन्ड्रिया में, ठीक है, ये पीए आ गया पायरुविक एसिड। और माइटोकॉन्ड्रिया क्या क्या बनाएगा? माइटोकॉन्ड्रिया बनाएगा CO2, H2O और एटीपी, ठीक है, एनर्जी बनाएगा। इस एनर्जी को ये भाई साहब माइटोकॉन्ड्रिया स्टोर कर लेंगे। That is why mitochondria is called as power house of the cell. और उसके बाद CO2 को जान दो, जा सिमरन, आ, आ, CO2, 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 ठीक है, हाँ, CO2 को बाहर जान देंगे और बोलेंगे जा सिमरन जी ले अपनी जिंदगी। CO2 को बाहर निकाल दिया। This is called as aerobic respiration, क्योंकि आप इस पायरुविक एसिड को, मेरे बच्चों ध्यान से सुनो, आप इस पायरुविक एसिड को माइटोकॉन्ड्रिया में ले ही नहीं जा सकता है जब तक आपके पास ऑक्सीजन नहीं होगा। समझी गई ली क्या बोला मैंने? आप इस पायरुविक एसिड को माइटोकॉन्ड्रिया में ले ही नहीं जा पाओगे अगर आपके पास क्या नहीं होगा, oxygen. This is called as aerobic respiration. अब इस पायरुविक एसिड को हम किस में तोड़ सकते हैं? इस पायरुविक एसिड को हम बिना ऑक्सीजन के भी तोड़ सकते हैं, पर यह कहानी कहां पर होगी? सिर्फ साइटोप्लाज्म में होगी। और हम इससे बनाएंगे लैक्टिक एसिड। क्या बनाएंगे? लैक्टिक एसिड बनाएंगे और थोड़े से एटीपी भी बना सकते हैं, एक आध एटीपी, ठीक है। पर वही है ना कि जब हम बहुत तेज दौड़ रहे होते हैं, अब हमको 10 किलोमीटर का दौड़ना है तो एनर्जी आपके पास थोड़ी सी ही है, ऑक्सीजन तो आपके पास लिमिटेड ही है, आप इतना जल्दी थोड़ी इतना ऑक्सीजन भर पाओगे। अब आपके पास ऑक्सीजन की कमी होने लगती है, ग्लूकोज तो आपके पास स्टोर है, पर अगर आपके पास ऑक्सीजन की कमी होने लगेगी तो क्या होगा, मर जाओगे। कभी ना कभी रेस तो कंप्लीट करने लगोगे, करोगे ही ना, पर आपके पैरों में क्रैम्प होने लगता है, ऐसा लगता है कुछ बंद गया है पैरों में। This is what, this is the lactic acid. हम, हम ग्लूकोज को तोड़ेंगे, पर उसके लिए हमें ऑक्सीजन की जरूरत नहीं है। हम ग्लूकोज को तोड़ेंगे for the little bit energy, पर डूबते को तिनके का सहारा मेरे दोस्त, ठीक है। दो एटीपी भी मिलेगी, कम से कम रेस तो पूरी कर लोगे। पर बच क्या गया है? Lactic acid. इसमें तो क्या था, CO2 बचा था बाहर निकाल दो, एटीपी बची थी स्टोर कर लो। इसमें लैक्टिक एसिड बच गया है जो आपके पास स्टोर है और आपको दर्द दे रहा है। धीरे धीरे वो लैक्टिक एसिड क्रिस्टल डिसॉल्व हो जाएंगे, आपका दर्द ठीक हो जाएगा। This is called as anaerobic respiration, ठीक है। चलो यही लिखा है, देख लो। एरोबिक रेस्पिरेशन हमेशा साइटोप्लाज्म और माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, एनोबिक, एनारोबिक रेस्पिरेशन हमेशा पूरा साइटोप्लाज्म में ही होता है, ठीक है। सो ग्लूकोज को साइटोप्लाज्म में पायरुविक एसिड में तोड़ो, पायरुविक एसिड को अगर आपके पास ऑक्सीजन है तो CO2 water और एनर्जी में तोड़ो, वाटर एनर्जी स्टोर कर लो और CO2 बाहर जाने दो। अगर आपके पास ऑक्सीजन नहीं है तो लैक्टिक एसिड बनेगा और एनर्जी बनेगी। लैक्टिक एसिड जो है दर्द देगा, एनर्जी जो है वो आपको काम आएगी दौड़ने में। ऐसा ही एक रेस्पिरेशन बैक्टीरिया ईस्ट में भी हो सकता है, फंगस में भी हो सकता है, ठीक है। ईस्ट में लैक्टिक एसिड की जगह क्या बन जाता है, इथेनॉल बन जाता है, ठीक है। और लैक्टिक एसिड तीन कार्बन मॉलिक्यूल है, इसलिए इसमें CO2 बाहर नहीं निकल रही है, जबकि इथेनॉल में इथेनॉल दो कार्बन मॉलिक्यूल है, इसलिए एक CO2 बाहर निकल रही है, ठीक है। एक CO2 carbon की, एक कार्बन CO2 का और एक दो कार्बन इथेनॉल के। इसमें कोई CO2 बाहर नहीं निकलेगी क्योंकि लैक्टिक एसिड तीन कार्बन मॉलिक्यूल है, ठीक है। और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकलती है, इसीलिए बेकर्स जो होते हैं वो ईस्ट को ऐड करते हैं। ईस्ट को ऐड करेंगे तो एनारोबिक, अ, जो है रेस्पिरेशन होगा, जिससे CO2 बाहर निकलेगी और आपका केक फ्लफी हो जाएगा। ये क्वेश्चन आ सकता है कि why bakers add the yeast into the dough, because they have to ferment and they have to rise their cake, so they have to add the yeast. Yeast को ऐड करने से ईस्ट जो है ग्लूकोज को फर्मेंट करेगा, ग्लूकोज का ब्रेकडाउन करेगा इनटू द इथेनॉल। इसीलिए केक को बहुत दिन रखो तो वो अजीब से बदबू देने लगता है ड्यू टू द इथेनॉल, और CO2 निकलती है जिससे केक फ्लफी हो जाता है। डन। सो हमने ईस्ट में क्या बनाया? इथेनॉल, कार्बन डाइऑक्साइड और एटीपी। हमने ह्यूमन में क्या बनाया? एरोबिक में लैक्टिक एसिड और एटीपी, और एरोबिक में क्या बनाया? क्या बनाया? CO2, H2 और बहुत सारा ATP. Done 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 done. So this is the aerobic और एनारोबिक रेस्पिरेशन बच्चों, ठीक है। नाउ अब हम बात करेंगे gases exchange in plant. Plants में गैसेस एक्सचेंज के लिए बहुत ज्यादा कुछ कहानी है नहीं। गैसेस एक्सचेंज मैंने आपको बताया कि स्टोमेटा से ही होता है। ऐसी स्मॉल स्मॉल पोर्स जो है ना वो कहाँ पाए जाते हैं? आपके स्टेम में भी पाए जाते हैं, which is called as lenticels. Lenticel से भी गैसेस एक्सचेंज होता है जो कि स्टेम में होता है। डन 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 डन, ठीक है। चलो, so this is the diagram of stomata and the lenticel. चलो next is respiration in plants में आगे क्या बात करेंगे हम लोग। यही प्लांट, यही बात ना बच्चे छोड़ देते हैं जो आपके वो रहते हैं बाकी एजुकेटर्स, पर मैं पढ़ाऊंगा, ठीक है। देखो दिन में फोटोसिंथेसिस होता है, रात में फोटोसिंथेसिस नहीं होता है, ये तो कहानी सबको पता है। दिन में फोटोसिंथेसिस होता है, रात में रेस्पिरेशन होता है। तो अगर आपको लगता है कि पौधे क्या, पौधे कैसे रेस्पिरेशन करते हैं, तो ये बात गलत है बच्चों, पौधे भी रेस्पिरेशन करते हैं। तो दिन में क्या होता है मेरे लाल? फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस से तुम क्या बनाते हो बेटा? शुगर। क्या बनाते हो? शुगर बनाते हो ना फोटोसिंथेसिस से, C six H twelve O six. रात में क्या करते हो? रात में पौधे जो हैं वो उसी शुगर को क्या करते हैं? तोड़ते हैं और फिर निकालते हैं CO2। पर बहुत ज़्यादा CO2 नहीं निकालते हैं, क्योंकि वो जो CO2 बना रहे हैं उसको थोड़ा बहुत स्टोर भी करते हैं, क्योंकि वही CO2 फिर वो दिन में इस्तेमाल भी कर लेंगे, ठीक है। तो पौधा कितना अच्छा है यार, एक तो जो CO2 बना रहा है वो भी वो ज़्यादा बाहर नहीं निकल रहा है, ऊपर से दिन में एक तो रात में पूरा स्टोर थोड़ा, अ, स्टोर भी कर रहा है, थोड़ा बहुत बाहर भी निकाल रहा है, और दिन वाली CO2 भी लेता जा रहा है। तो कितना अच्छा है, कितना काइंड है, कितना हम्बल नेचर का है, ठीक है ना। तो इसने क्या किया कि दिन में कार्बोहाइड्रेट बनाए, कार्बोहाइड्रेट को स्टोर कर लिया, रात में कार्बोहाइड्रेट को तोड़ा, कार्बोहाइड्रेट को तोड़ने के लिए उसको ऑक्सीजन चाहिए थी तो थोड़ा बहुत एनवायरनमेंट से ऑक्सीजन ले भी ली। कार्बोहाइड्रेट को तोड़कर उसने एनर्जी बनाई और उसने थोड़ा बहुत कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकाला, थोड़ा बहुत वो स्टोर करके रखेगा कार्बन डाइऑक्साइड को, ताकि दिन में वो ज्यादा एफिशिएंसी से फोटोसिंथेसिस कर सके। इसलिए मेरे बच्चों रात में टहलना नहीं चाहिए, क्योंकि रात में पेड़ के नीचे नहीं खड़ा होना चाहिए, क्योंकि रात में एनवायरनमेंट में ऑक्सीजन का लेवल कम और कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल ज्यादा होता है, तो पौधे भी रेस्पिरेशन करते हैं। डन। नाउ अब हम बात करेंगे respiration in different animal. Respiration जो है, अ, वो हर डिफ-, हर सबके पास लंग्स नहीं होता, आपकी तरह फेफड़े नहीं होते, फेफड़े फुलाते नहीं घूमते। हर ऑर्गेनिज्म में अलग-अलग टाइप का डिफरेंट, अ, रेस्पिरेटरी ऑर्गन होता है। जैसे कि स्किन किस में होता है? अर्थवॉर्म में, ठीक है, लीच में, फ्रॉग में। गिल किस में होते हैं? फिशेस में, ठीक है। ट्रैकिया किस में होता है? इंसेक्ट में। लंग्स में क्या, ल-, ट्रैकिया किस में होता है? इंसेक्ट्स में। और लंग्स किस में होते हैं? बर्ड्स और मैमल्स में, ठीक है। डन डन डन, इतनी बात सबको क्लियर हो गई है ना?
तो ये हो गया रेस्पिरेटरी ऑर्गन। जो एक्वेटिक एनिमल रहते हैं उनको थोड़ा ब्रीदिंग रेट उनका ज़्यादा रहता है, क्योंकि जो ऑक्सीजन होती है वो पानी में डिजोल्व रहती है और डेंस मीडियम से पानी से ऑक्सीजन खींचने में बहुत उनको मेहनत करनी पड़ती है, इसलिए उनका ब्रीदिंग रेट ज़्यादा होता है। लैंड वाले एनिमल में ये उनका बेनिफिट होता है कि ऑक्सीजन ऐसे एयर में, एयर से लेना तो आसान है ना, तो इसलिए हमारे पास बेनिफिट है because we have lungs और हम लैंड में रहते हैं तो हमारा जो ऑक्सीजन है वो डेंसर मीडियम में नहीं है, इसलिए आसानी से ले सकते हो। Respiration का ये स्ट्रक्चर है जो ध्यान से देखना है आपको, कैसे करेंगे हम लोग। हमारे पास जो हमारा Respiration है वो स्टार्ट होता है नॉस्ट्रल से, ठीक है। नॉस्ट्रल से स्टार्ट होता है, हम सांस लेते हैं। जब हम सांस लेते हैं तो हम क्या करते हैं, हम करते हैं ऐसा कि हमारे पास होता है डायफ्राम, ठीक है। हमारे पास क्या है, ये डायफ्राम। डायफ्राम एक डोम शेप का स्ट्रक्चर होता है, तो डायफ्राम को हम फ्लैट कर लेते हैं और चेस्ट को, रिब्स को ऊपर लेके आते हैं। ये जो रिब्स होती है, जो हड्डियां होती है ना, ये रिब्स, इनके पीछे लंग्स होते हैं, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, सांस लेते हैं। जब हम सांस लेते हैं तो छाती ऊपर आती है और डायफ्राम नीचे जाता है, तो नीचे भी जगह खाली हो गई। भाई देखो इसके, इसके बीच में क्या है अपने पास, यहाँ पर है लंग्स, ठीक है, ये है अपने पास लंग्स, इसके ऊपर है रिब्स, तो रिब्स आ गई ऊपर, डायफ्राम हो गया फ्लैट, तो यहाँ पर भी जगह खाली हो गई और ऐसे भी जगह खाली हो गई, रिब्स आ गई ऊपर, सांस लिया आपने तो, और यहाँ पर भी जगह खाली और यहाँ पर भी जगह खाली, तो आपका जो एयर, जो चेस्ट कैविटी वो बढ़ जाती है और आप आसानी से हवा को भर सकते हैं। This is called as breathing, ठीक है। उसके बाद आपने क्या किया, उसके बाद आपने क्या किया बताओ मुझे। हाँ, तो ब्रीदिंग समझ गए आप कैसे क्या, चेस्ट ऊपर, लंग्स और चेस्ट के बीच में, रिब्स के बीच में जगह खाली, डायफ्राम फ्लैट, लंग्स और डायफ्राम के बीच में जगह खाली, एयर चेस्ट कैविटी बढ़ गई, हवा अंदर, ठीक। अब, अब आपका जो Respiration वो कहाँ से स्टार्ट होता है, मतलब जो सांस लेते हो कहाँ से, नॉस्ट्रल। नॉस्ट्रल में हवा आई, उसमें हेयर्स होते हैं जो कि डस्ट पार्टिकल को ट्रैप कर लेते हैं। उसके बाद आपका जो, <clears throat> जो हवा है वो कहाँ गया, ट्रैकिया में। ट्रैकिया में क्या होते हैं, रिंग्स ऑफ कार्टिलेज, जो कि ट्रैकिया को कोलैप्स होने से बचाती हैं। सी शेप की होती है रिंग्स ऑफ कार्टिलेज, ठीक है। उसके बाद ट्रैकिया जो है बहुत सारे ट्यूब्स में ऐसे बाइफर्केट हो जाता है, जिसको आप ब्रोंकाई, ब्रोंकियोल्स कहते हैं। बाद में जो ट्यूब है ऐसे राउंड स्ट्रक्चर में खुलती है, जिसे आप कहते हैं एल्वियोलाइज। एल्वियोलाइज के चारों तरफ होती हैं, ध्यान समझो, किसी भी रेस्पिरेटरी ऑर्गन का ये कैरेक्टरिस्टिक्स होता है बच्चों कि उसके चारों तरफ ना ब्लड की सप्लाई होनी चाहिए, ठीक है। तो चाहे हम स्किन से रेस्पायर कर रहे हैं अर्थवॉर्म, उसके नीचे भी ब्लड की सप्लाई होती है, गिल्स के चारों तरफ भी ब्लड की सप्लाई होती है, और इवन ह्यूमन बीइंग के एल्वियोलाई के चारों तरफ भी ब्लड की सप्लाई होती है। जब आपने सांस लिया, थोड़ा मैं एल्वियोलाई बड़ा बना लेती हूँ, ठीक है। जब आपने सांस लिया तो आपने क्या किया, जब आपने सांस लिया तो आपने एल्वियोलाई में क्या भर लिया, आपने एल्वियोलाई में ऑक्सीजन भर लिया। इस ब्लड में क्या आया हुआ है, कार्बन डाइऑक्साइड। तो डिफ्यूजन प्रोसेस है, डिफ्यूजन से ही गैसेस का एक्सचेंज करते हैं हम लोग, ठीक है। तो ऑक्सीजन को कहाँ ले आए, ब्लड वेसल में, और कार्बन डाइऑक्साइड को कहाँ ले लिए, एल्वियोलाइज में। अब जब आप सांस छोड़ोगे तो आप क्या करोगे, रिब्स को वापस अपनी जगह पे लाओगे, डायफ्राम को वापस डोम शेप का करोगे तो डायफ्राम क्या करेगा, लंग्स पे नीचे से प्रेशर बनाएगा और रिब्स आगे से, तो लंग्स दबेगा और हवा पुश बाहर हो जाएगी। ठीक है, समझ में आ गई इतनी बात। अच्छा, ये एक्सचेंज करने के लिए हमारे पास बहुत समय रहता है, ऐसा नहीं कि तुरंत ले ले जल्दी ले ले जल्दी चले भाग जावा धूम तराना धूम तराना, ऐसा नहीं होता बच्चों। ठीक है, प्रॉपर टाइम रहता है क्योंकि लंग्स में कुछ हवा में हवा हमेशा बनी रहती है, तो आराम से एक्सचेंज होता है। This is called as residual volume, NCERT में दिया हुआ है। ठीक है, ये कहानी क्लियर हो गई। This is the respiratory system, बस डन। तो एल्वियोलाई से गैसेस का एक्सचेंज हम लोग करते हैं। ठीक है, आगे बढ़े तो देखिए कैसे कैसे किया। नॉस्ट्रिल से आए नेजल पैसेज, ये नेजल पैसेज होता है, फिर फेरिंग्स में आए, लेरिंग्स आपका वॉइस बॉक्स होता है जिससे आवाज निकलती है, लेरिंग्स से फिर आप ट्रैकिया में आए, ट्रैकिया से लंग्स में आए, लंग्स से ब्रोंकियल ट्यूब्स होती हैं, और फिर ये कहाँ खुली, एल्वियोलाई में। एल्वियोलाई से ऑक्सीजन किसको दे दिया आपने, ब्लड को। ब्लड से क्या ले लिया आपने, कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक है, और इस एल्वियोलाई ने फिर क्या कर दिया, सी ओ टू को बाहर निकाल दिया, ऑक्सीजन ह्यूमन बींग को दे दी। डन। अब ये ऑक्सीजन जो है ये कौन पकड़ेगा, हमने एल्वियोलाई से ऑक्सीजन किसको दे दिया है, ब्लड को दे दिया है। ठीक है, अब कौन पकड़ेगा, ब्लड में होती है आरबीसीज, मेरे लल्ला, आरबीसीज में होता है हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन को ऑक्सीजन ने पकड़ा, क्यों पकड़ा और पूरे बॉडी में घुमाया। ठीक है, घुमाते गए घुमाते गए घुमाते गए, घुमा दिया। ठीक है, तो ऑक्सीजन कहाँ से आई, लंग्स से आई। ऑक्सीजन को किसने पड़ा, पकड़ा, हीमोग्लोबिन ने पकड़ा, हीमोग्लोबिन ने पकड़कर ऑक्सीजन रिलीज कर दी। ठीक है, इस तरीके से ऑक्सीजन का मूवमेंट हो गया। कार्बन डाइऑक्साइड का कैसे मूवमेंट होता है, देखो ब्लड के दो पार्ट होते हैं, एक होता है प्लाज्मा और एक होता है आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट, पढ़ाऊंगी अभी थोड़ी देर में। तो जो CO2 होती है वो मेनली घुल कर जो है ट्रांसपोर्ट होती है, लास्ट लाइन एनसीईआरटी में लिखी हुई है। तो ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्टेशन किससे होता है, हीमोग्लोबिन से बाइंड होकर। CO2 का मेनली ट्रांसपोर्टेशन कैसे होता है, आपका घुल कर, क्योंकि वो ज्यादा सॉल्युबल होती है गैस। ठीक है, respiration is done. Now let's start with the transportation. Let's start बच्चों, ट्रांसपोर्टेशन देखते हैं। ये है मेरा दिल, दिल मेरा धड़के, ठीक है, धक धक धक, चलो इट्स नॉट धक धक, इट्स लब डब। चलो let's start, blood circulatory system पढ़ना है हम लोगों को। Done, let's start with the blood circulatory. Respiration में एक एक चीज मैंने कवर कर दिया है, क्यों एक्वेटिक के पास क्या है, रेजिडुअल वॉल्यूम, सब सब। अब आप लगा लो मेरे लेक्चर, फोड़ के आओगे एग्जाम में। चलो, blood circulatory system, what is blood? Blood एक लिक्विड कनेक्टिव टिश्यू है। खून से खून का रिश्ता है एक आदमी में, वैसा ही खून है जो दूसरे आदमी में है। सुने हो ना, सबका खून का कलर लाल ही होता है। ठीक है, तो ब्लड एक कनेक्टिव टिश्यू होता है। अगर मैं ब्लड को एक टेस्ट ट्यूब में लूं और उसको एक मिनट में पांच हजार बार घुमाऊं तो ब्लड में क्या क्या सेपरेट होगा? ब्लड में ऊपर की ओर एक ट्रांसपेरेंट, एक क्रीमिश कलर का लिक्विड सेपरेट होगा जिसको कहते हैं प्लाज्मा। और अभी आप लोगों ने ये थोड़ी देर पहले पढ़ा कि ज्यादातर CO2 इस प्लाज्मा से ही ट्रांसपोर्ट होती है, बाइंड होकर नहीं, बाइंड होकर तो ऑक्सीजन। ठीक है, और नीचे आपको एक, एक ऐसा बेल्ट दिखाई देगा, ठीक है, जिसमें क्या क्या होता है, आरबीसी होता है, डब्ल्यूबीसी होता है और प्लेटलेट्स होते हैं। आरबीसी ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट करवाता है। CO2 भी थोड़ी बहुत बाइंड होकर ट्रांसपोर्ट हो सकती है, ऐसा मत समझना कि CO2 bind होकर ट्रांसपोर्ट नहीं हो सकती, CO2 भी बाइंड होकर ट्रांसपोर्ट हो सकती है, पर मैक्सिमम 70% जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है वो प्लाज्मा में घुलकर ट्रांसपोर्ट होती है। 23% जो होती है वो करीब होती है आपकी इसमें घुलकर, मतलब बाइकार्बोनेट के फॉर्म में, खैर वो जानना नहीं, पर ये याद रखो कि घुल के फॉर्म होती है, ठीक है। चलो उसके बाद बाइंड होकर भी होती है, पर मैक्सिमम किससे होती है, घुलकर। चलो कॉम्पोजिशन ऑफ ब्लड, ब्लड में लिक्विड पार्ट है प्लाज्मा, सॉलिड पार्ट होते हैं आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट। आरबीसी और गैसेस ट्रांसपोर्ट में, डब्ल्यूबीसी प्रोटेक्शन में, प्लेटलेट ब्लड क्लॉटिंग में। Let's start with the transportation, ठीक है। हार्ट का डायग्राम मैंने बनाया है मेरे लाल। ट्रांसपोर्टेशन में हार्ट क्या है, एक क्लिंच्ड फिस्ट जैसा स्ट्रक्चर है। तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, ठीक है। तो ये क्लिंच्ड फिस्ट बंद मुट्ठी की तरह होता है, दो लंग्स के बीच में पाया जाता है, ठीक है। हार्ट का काम होता है ब्लड को सर्कुलेट करना। हार्ट के चार चैम्बर होते हैं। राइट वाले चैम्बर आपको ब्लू कलर का दिखाई दे रहा है। राइट वाले चैम्बर में दो, देखो हार्ट के चार चैम्बर होते हैं, दिस इज, ठीक, दिस, ओके. चार चैम्बर में राइट वाला है, दिस इज द राइट, ऊपर वाला चैम्बर, इसको आप ऑरिकल कहते हैं। क्या कहते हैं मेरे लाल? इसे आप कहते हो बच्चों ऑरिकल, ठीक है। क्या कहते हैं? ऑरिकल। और इसे क्या कहते हैं? वेंट्रिकल, ठीक है। इसे क्या कहते हैं? वेंट्रिकल, ठीक है। तो राइट वाले चैम्बर को कहते हैं right chamber, right auricle, right ventricle. ऐसे ही लेफ्ट वाले को क्या कह सकते हैं? लेफ्ट ऑरिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल, ठीक है। तो हार्ट चार चैम्बर स्ट्रक्चर होता है, जिसे हम क्या कहते हैं? राइट वाले को राइट ऑरिकल और राइट वेंट्रिकल, लेफ्ट वाले को लेफ्ट ऑरिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल, ठीक है। ऑरिकल छोटा होता है, वेंट्रिकल बड़ा होता है। वेंट्रिकल की दीवारें मोटी होती हैं, ऑरिकल की दीवारें पतली होती हैं, ठीक है। अब ऑरिकल में हमेशा इम्प्योर ब्लड आता है बच्चों, ठीक है। ऑरिकल में कैसा ब्लड आता है? इम्प्योर ब्लड आता है मेरे बच्चों। इम्प्योर ब्लड को ले जाने के लिए कौन है, बोलेंगे कौन है? ऊपर के डायफ्राम, डायफ्राम समझ गए ना, डायफ्राम जो कि लंग्स के नीचे होता है, डायफ्राम के ऊपर से जो ब्लड लेकर आती है वो होती है सुपीरियर वेना कावा, वेना कावा, ठीक है, शावा शावा वेना कावा, वेना कावा ऊपर डायफ्राम के ऊपर से ब्लड को लेकर आती है। डायफ्राम के नीचे से कौन लेकर आता है? इंफीरियर वेना कावा। देखो ऊपर से कौन लेके आ रहा है? सुपीरियर, नीचे से कौन लेके आ रहा है? इंफीरियर, ठीक है। और ये दोनों जो ब्लड लेकर आई इन्होंने ऑरिकल में भर दिया, डन है, डन है। उसके बाद, उसके बाद ऑरिकल से ब्लड कहाँ गया? वेंट्रिकल की ओर गया। कहाँ की ओर गया? ऑरिकल से ब्लड कहाँ की ओर गया? वेंट्रिकल की ओर गया, ठीक है। उसके बाद वेंट्रिकल से ब्लड कहाँ आया? वेंट्रिकल से ब्लड आया पल्मोनरी आर्टरी में। कहाँ आया बच्चों? पल्मोनरी आर्टरी में। पल्मोनरी आर्टरी एक्सेप्शन है। पल्मोनरी आर्टरी क्या है बच्चों? एक्सेप्शन है। नॉर्मली आर्टरी में कैसा ब्लड होता है? प्योर ब्लड होता है। पर हार्ट की कहानी में ऐसा है कि पल्मोनरी आर्टरी, पल्मोनरी, पल्मोन्स का मतलब क्या होता है? पल्मोन्स का मतलब लंग्स। तो जो लंग्स से लेकर आएगी पल्मोनरी वेन, जो लंग्स को लेकर जाएगी पल्मोनरी आर्टरी, ठीक है।
तो पल्मोन्स मतलब लंग्स, ठीक है। तो पल्मोनरी आर्टरी लेकर जाती है इम्प्योर ब्लड को, ठीक है। पल्मोनरी आर्टरी ने ब्लड किसको दिया? लंग्स को। लंग्स के आसपास फैल गया ब्लड, ठीक है। अब एल्वियोलाइज में जो ऑक्सीजन भरी हुई है वो ऑक्सीजन हम किसको दे देंगे? ब्लड को दे देंगे। और ब्लड से क्या ले लेंगे? Carbon dioxide. तो पल्मोनरी आर्टरी से जो ब्लड आ रहा है उससे कार्बन डाइऑक्साइड ले लो और उसको ऑक्सीजन दे दो। अब ऑक्सीजन दे दो तो ब्लड कैसा हो गया? ऑक्सीजनेटेड हो गया, प्योर हो गया। तो अब आपका ब्लड जो है पल्मोनरी वेन से आएगा लेफ्ट ऑरिकल में, देन लेफ्ट वेंट्रिकल में। लेफ्ट वेंट्रिकल से जो आपका ब्लड है वो कहाँ जाएगा? एयोटा में। This is the largest artery. Aorta से पूरे इसके बहुत सारे डिवीजन होंगे और डिवीजन अलग-अलग बॉडी पार्ट में जाएंगे और प्योर ब्लड को पहुंचाएंगे ताकि ऑक्सीजन दे सके, ठीक है। अब आप क्या देख रहे हो कि आपके हार्ट में दो बार ब्लड आ रहा है, एक बार बॉडी से, ठीक है, और एक बार लंग्स से आ रहा है ना। एक बार आप पूरे बॉडी से इम्प्योर ब्लड लाए और एक बार लंग्स से लेके आए प्योर ब्लड। तो क्योंकि आपके बॉडी में दो बार ब्लड आ रहा है इसीलिए आप इसे डबल सर्कुलेशन भी कहते हैं। जो राइट वाला पार्ट होता है हार्ट का, इसमें हमेशा इम्प्योर ब्लड होता है, जिसलिए किस, जिसकी वजह से ये नीला दिखाई दे रहा है। जो लेफ्ट वाला पार्ट होता है इसमें हमेशा प्योर ब्लड होता है, जिसलिए इसे येलो दिखाई दे रहा है, ठीक है। आगे बढ़े, कैसे एक्सचेंज होता है वो देखिए, कैसे एक्सचेंज करेंगे हम लोग, देख ध्यान से देखना। इसके लिए मैंने आपके ये पूरा सर्कुलेशन का स्ट्रक्चर लगा दिया है। राइट ऑरिकल में वेना कैवा से ब्लड आया, ठीक है, सुपीरियर वेना कैवा में डायफ्राम के ऊपर से, इंफीरियर से नीचे से, ठीक है। फिर कहाँ आया? राइट वेंट्रिकल में आया। राइट वेंट्रिकल से ये अगर आपको नीला नीला एरो दिखाई दे रहा है, व्हाइट व्हाइट, तो ये है पल्मोनरी आर्टरी। पल्मोनरी आर्टरी ने ब्लड को कहाँ पे लेके गई? लंग्स में, ठीक है। लंग्स में क्या होती है? एल्वियोलाइज। एल्वियोलाइज के चारों तरफ होती है कैपिलरीज। मैं कैपिलरी की भी कहानी सुनाऊंगी अभी। कैपिलरीज, कैपिलरीज से हमने क्या एक्सचेंज कर लिया? कैपिलरीज को लंग्स ने क्या दे दिया? ऑक्सीजन, और कैपिलरीज ने लंग्स को क्या दिया? कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। फिर उसके बाद जो आपका ब्लड ऑक्सीजनेटेड है वो पल्मोनरी वेन से कहाँ आएगा? लेफ्ट ऑरिकल में, फिर लेफ्ट वेंट्रिकल में, और लेफ्ट वेंट्रिकल से लाल लाल निकल रही है एयोटा, और एयोटा जो है पूरे बॉडी में ब्लड को पहुंचाएगी। अब ब्लड के टिश्यूज को आप लेके जाओगे ऑक्सीजन, बोलेंगे हे हे मेरी सहेली तू ले ले ऑक्सीजन, मुझे दे दे कार्बन डाइऑक्साइड। अब ब्लड ने फिर से जो ऑक्सीजन है वो टिश्यू को दे दिए, बॉडी पार्ट को, और ब्लड को क्या मिल गया? Carbon dioxide. फिर से कार्बन डाइऑक्साइड वाला ब्लड हार्ट में आ गया। तो आप देख रहे हैं कि हार्ट में एक बार बॉडी से ब्लड आ रहा है, एक बार लंग्स से ब्लड आ रहा है, इसलिए इस कहानी को डबल सर्कुलेशन कहते हैं, ठीक है। डन। नाउ ब्लड वेसल्स के बारे में देखते हैं क्या कहानी है ब्लड वेसल्स की। ब्लड वेसल बेसिकली तीन प्रकार की होती हैं, एक होती है आर्टरी, एक होती है वेन, एक होती है कैपिलरी। आर्टरी मोटी होती है, वेन पतली होती है। आर्टरी पे प्रेशर ज्यादा होता है, वेन पर प्रेशर कम होता है। आर्टरी में ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, वेन में डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। एक्सेप्शन छोड़ दो पल्मोनरी आर्टरी वेन का।
पर आर्टरी और वेन से हम कभी भी कोई चीज एक्सचेंज नहीं करते हैं। अगर मैं ये ध्यान दूं, यहाँ पर भी तुम एक्सचेंज किससे कर रहे हो, कैपिलरीज से, ठीक है। तो एक्सचेंज हमेशा कहाँ होता है, कैपिलरी से। कैपिलरीज इज द ज्वाइनिंग, कैसे ज्वाइनिंग वो ध्यान से देखो। अब आर्टरी से कैसा ब्लड आ रहा है, सपोज that कि ये क्या है, आपके टिश्यूज है, ठीक है। सपोज that बच्चों ये आपके टिश्यूज है। अब टिश्यू के पास वो भरे बैठे, आ कालिया हमारी हवेली पे आओ तुम, फिर हम तुम्हें बताते हैं। ये सी ओ टू भरे बैठे, इनको ऑक्सीजन चाहिए। आर्टरी क्या लेके आ रही है, ऑक्सीजन। अब आ, यहाँ पर देखो आर्टरी के बहुत सारे ब्रांच हो गए, this is called as capillary. Capillary हमेशा सिंगल सेल स्ट्रक्चर होती है, आर्टरी में बहुत लेयर होती है, वेन में बहुत सारी लेयर होती है, पर ये बेचारी सिंगल लेयर होती है कैपिलरी। इसलिए हमेशा हम हर चीज का एक्सचेंज कैपिलरी से ही करते हैं, क्योंकि आसान है, पतली है। अब आप इस कैपिलरी से जो आर्टरी में था इससे ऑक्सीजन दे दो और बदले में इससे क्या ले लो, कार्बन डाइऑक्साइड। अब ब्लड में क्या आ गया, कार्बन डाइऑक्साइड, और धीरे धीरे ये कैपिलरीज जो है, ये जो ब्रांच है ज्वाइन होकर किसमें जुड़ जाएगी, वेन में जुड़ जाएगी। तो आप एक्सचेंज कहाँ पर कर रहे हो, कैपिलरी में कर रहे हो। कैपिलरी सिंगल वॉल्ड स्ट्रक्चर होता है जिससे एक्सचेंज करना आसान होता है। तो यहाँ से आप धीरे धीरे क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड लेते जा रहे हो, इसलिए ब्लड जो है ब्लू होता जा रहा है और आखिरी में ब्लड किससे ज्वाइन हो गया, वेन से। So capillary is the smallest thinnest blood vessel जिससे कोई भी चीज एक्सचेंज करते हैं। सबसे मोटी, सेकंड नंबर पे, थर्ड नंबर पे। एक्सचेंज इससे भी नहीं, इससे भी नहीं, जो भी गैस वैस कुछ भी एक्सचेंज करना है इसी से करोगे, ठीक। आगे बढ़े, प्लेटलेट। प्लेटलेट बताया कोई भी जैसे इंजरी लग गई है, ठीक है, तो इंजरी देखो प्लेटलेट पड़े हैं, इंजरी लगेगी तो ब्लड वेसल बाहर निकलेगी, ब्लड आरबीसीज बाहर निकलेंगी, आरबीसीज के पीछे पीछे कौन निकलेगी, प्लेटलेट। और प्लेटलेट जो है सारी जो डैमेज टिश्यूज है उनको एक जगह पे पकड़ लेता है और क्लॉट बनाने का काम करता है, ठीक है। आगे बढ़े, now lymph formation, what is lymph? Lymph is called as tissue fluid. तो मैंने अभी आपको ये पढ़ाया कि कोई भी चीज एक्सचेंज करोगे तो ना तो तुम आर्टरी से कर सकते हो, ना तो तुम वेन से करते हो। एक्सचेंज हमेशा किससे करते हो, कैपिलरीज से। लिम्फ का कंसेप्ट बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता है, तो मैं आपको समझा रही हूँ, ध्यान से देखना, ठीक है। देखो क्या होता है, ध्यान समझना क्या होता है। होता क्या है कि आर्टरी से प्योर ब्लड आप ला रहे हो, ठीक है, आर्टरी पर प्रेशर क्या है ज्यादा, वेन पर प्रेशर क्या होता है कम। तो ज्यादा से कम कैसे हो गया, अब समझो। जब आर्टरी क्या है तो आर्टरी के बहुत ज्यादा ब्रांचेस हुई, this is called as capillaries. Capillaries से आपने कोई कुछ कुछ चीजें बाहर करी, जैसे क्या बाहर किया, थोड़े डब्ल्यूबीसीज बाहर किए, थोड़ा प्लाज्मा बाहर किया, और ये जो डब्ल्यूबीसी और प्लाज्मा है ना, यही है लिम्फ, समझे। आर्टरी में क्या है प्रेशर, आर्टरी से ब्लड आ रहा है, ये कैपिलरी है, वो एकदम ब्रांच हो गए, this is called as capillaries, ठीक है, ओके। अब क्या हो रहा है कि उससे हम फिल्टर, अब सिंगल सेल से तो एक्सचेंज कर सकते हैं, तो आपने ब्लड से कुछ प्लाज्मा बाहर किया, आरबीसी नहीं, सिर्फ क्या बाहर करोगे, प्लाज्मा और थोड़े से डब्ल्यूबीसी। आरबीसी वैसे बाहर नहीं हो सकती, डब्ल्यूबीसी नाचती रहती तो बाहर हो सकती है। अब ये जो चीज यहाँ पर टिश्यू के बीच बीच में भर गई है ना, this is called as lymph. कहाँ, ये देखो, ये जो ये जो आपको भरा हुआ येलो येलो दिख रहा है, this is called as lymph. इसको हम टिश्यू फ्लूइड भी कहते हैं, जो कैपिलरी से बाहर आने की वजह से जो भी चीज़ बनी है उसको हम टिश्यू फ्लूइड कहते हैं, समझे? प्रेशर ज़्यादा है, चीज़ें कैपिलरी से फिल्टर होकर बाहर आई, जो कि प्लाज्मा और डब्ल्यूबीसी, आरबीसी, this is called as lymph. उसके बाद लिम्फ भर गया पूरे में, इसकी वजह से जो प्रेशर होता है वो कम हो जाता है। अब कम प्रेशर वाला ब्लड वेन्स में जाएगा, क्योंकि आधी चीज़ें तो हमने बीच में से बाहर निकाल ली ना, तो प्रेशर कम हो गया वेन में। अब आपका जो टिश्यू फ्लूइड है वो कहाँ जाएगा बच्चों? जो लिम्फ है वो जाएगा ग्रीन ग्रीन कैपिलरीज में, जिसको आप कहते हैं लिम्फेटिक कैपिलरी। लिम्फेटिक कैपिलरी बाद में ज्वाइन हो जाएगी एक बहुत बड़ी लिम्फेटिक वेसल में, पाइप में, ठीक है, समझ में आ गई बात? This is called as lymph. Lymph lymph is tissue fluid which is formed by the filtration of capillaries. It is nothing, it is the plasma plus WBC. All the lymph which is formed inside the tissues, tissue के चारों तरफ भरा है, इसको इस ग्रीन ग्रीन लिम्फेटिक कैपिलरीज में भर दो, जैसे ब्लड ब्लड कैपिलरी में भरा है, लिम्फ लिम्फ कैपिलरी में, ब्लड वेन्स में ज्वाइन होता है which is called as vessel, वैसे ही लिम्फ किस में भर जाएगा? लिम्फेटिक वेसल में। काम क्या है लिम्फेटिक वेसल का? लिम्फेटिक वेसल का काम है प्रोटेक्शन। बहुत सारी लिम्फेटिक वेसल होती है हर ऑर्गन के चारों तरफ, तो जैसे ही कोई इन्फेक्शन आता है लिम्फेटिक वेसल जो है अपना कहानी शुरू कर देती है, अपना प्लाज्मा वाज्मा डब्ल्यूबीसी वगैरह निकालना शुरू कर देती ताकि प्रोटेक्शन हो सके। डन, ठीक है, इट इज डन। नहीं समझ में आएगा तो बताना, वैसे I think it is clear, और अगर आपको और डिटेल से पढ़ना है तो लेक्चर लगा लेना मेरे, ठीक है ना। <clears throat> Let's start with the transportation of water. देखो क्या है, ये जो पानी है ना, पानी ध्यान से समझो, जो मिनरल्स होते हैं, जो आयंस होते हैं, ये बीवी है, ठीक है, और पानी क्या है? पति। ध्यान समझना, जो मिनरल्स होते हैं वो बीवी है और पानी है पति। अब बीवी जहां जहां जाएगी, चाहे कितना भी लड़े पत्नी पति पत्नी, पर बीवी जहां जाएगी वहां पति आएगा, समझे, ठीक है। अब बीवी को भेजने के लिए एनर्जी लगा, जा तू मायके जा, कल से आना मत मेरे घर में, उसको धक्का मार मार के हमने दिया, उसको एनर्जी देकर हमने कहीं भेज दिया। अब पति का दिल नहीं लगता है, पति अपने आप ही पहुंच जाएगा। तो मिनरल्स का मूवमेंट हमेशा एक्टिव होता है, उसको भेजने के लिए कहीं पर भी आपको एनर्जी देनी पड़ती है, और पति अपने आप चला जाता है, वाटर अपने आप उसके पीछे पीछे पिच्छू पीछे चला जाता है, ठीक है। मन नहीं लगता पति का, कहने की बात है वो। ये क्यों समझाया आप समझिए। हम लोग पढ़ने वाले हैं वाटर का ट्रांसपोर्टेशन, ठीक है। वाटर का ट्रांसपोर्टेशन अगर आप पढ़ रहे हैं तो कैसे पढ़ेंगे वो ध्यान से देखो, ध्यान से देखना बच्चों क्या बोल रही हूं मैं। देखो छोटे छोटे प्लांट्स में क्या होता है, सॉइल में क्या है, बहुत सारे मिनरल्स, ठीक है। सॉइल में क्या है, बहुत छोटे प्लांट्स की बात कर रहे हैं, सॉइल में क्या होता है, मिनरल, ठीक है। मिनरल गया, पीछे पीछे वाटर चला गया, ठीक है। मिनरल को भेजने के लिए आपको क्या भेजनी पड़ी, पूरा एनसीईआरटी है, एनसीईआरटी पढ़िए, सब लिखा हुआ है। मिनरल को भेजने के लिए आपको एनर्जी खर्च करनी पड़ेगी, एटीपी। जा तू ससुराल, मायके जा, मायके जा, मायके। तो आपको मिनरल को भेजने के लिए क्या खर्च करनी पड़ी बच्चों, एटीपी खर्च करनी पड़ी। पर वाटर अपने आप पहुंच गया। अब मिनरल बैठा हुआ है, समझो बात को, छोटे प्लांट में यहाँ बहुत सारे मिनरल बैठे हुए हैं, पर मिनरल की जरूरत तो पूरे प्लांट को है ना। अब मिनरल कैसे ऊपर चढ़े, तो इतने में पति पहुंच गया, पति आया पीछे से अपने आप। तो वाटर का मूवमेंट हमेशा कैसा होता है, पैसिव। वाटर में आपको एनर्जी नहीं खर्च करनी पड़ती, अपने आप चला जाता है। जैसे ही वाटर यहाँ यहाँ पहुंचा, उसने मिनरल को धक्का मारा, चलो मिनरल को उसने पुश किया और सारे मिनरल पूरे प्लांट में पहुंच गए, ठीक है। अब ये किसके थ्रू होता है? ये होता है जाइलम के थ्रू। किसके थ्रू होता है? जाइलम के थ्रू। समझ में आ गई बात, क्या बोला मैंने? मिनरल को धक्का मार के, छोटे प्लांट्स के लिए बता रही हूँ अभी, मिनरल को धक्का मार के आपने भेज दिया, जाइलम में लोड कर दिया, ठीक है। जाइलम से ही मिनरल और वाटर का ट्रांसपोर्ट होता है और रूट से ऊपर की ओर होता है, बाई डायरेक्शनल नहीं होता, नीचे से ऊपर की ओर होता है जाइलम में मूवमेंट, ठीक है। जाइलम में आपने लोड कर दिया और उसके बाद पानी अपने आप आया, मैं भी चलूंगा तेरे साथ, हाँ हाँ हाँ, और उसने धक्का मारा मिनरल को, तो धक्का मारा तो मिनरल ऊपर की ओर गया और पानी भी ऊपर की ओर गया, ठीक है। So xylem tissue carry water and dissolve mineral from the roots और ये सब पार्ट में पहुंचाते हैं। डन, ये कहानी क्लियर हो गई। पर अगर मैं बात करूं, पर ये इस, इस प्रोसेस से आप ना बहुत लंबे प्लांट्स को पानी नहीं पहुंचा सकते। बहुत लंबे प्लांट में कैसे पहुंचाओगे वो ध्यान से देखो। बहुत लंबे प्लांट में एक प्रोसेस होता है which is called as transpiration. Transpiration में हम क्या करते हैं कि लीफ के एजेस से पानी को लॉस करते हैं, समझे बात को? लीफ के जो स्टोमेटा होते हैं उससे एक्स्ट्रा वाटर को लॉस करते जाते हैं। ट्रांसपीरेशन प्रोसेस, अब पानी कहाँ से आ रहा है? रूट से आ रहा है। तो अब क्या होता है कि जो लीफ होती है ना वो रूट में एक नेगेटिव प्रेशर लगाती है, नीचे से ऊपर की ओर जाओगे तो नेगेटिव ही लगेगा ना, ऊपर एट the opposite the gravity जा रहे हो। लीफ बोलती है आ पानी आ मेरे पास, पानी आ, पानी आ। तो एक क्या होता है कि एक स्ट्रेच जनरेट होता है, एक पुल जनरेट होता है, तो पानी का ना ऐसे पूरा एक कॉलम बन जाता है, ठीक है, और उसी के साथ साथ मिनरल भी मूव करते हैं। This is called as transpiration pull. तो छोटे पौधों में तो जैसा मैंने आपको बताया कि पत्नी गई तो पीछे पति चल गया, धक्का मारा। यहाँ पर बड़े प्लांट में लीव्स पानी को खींचती हैं, this is called as transpiration pull. और पानी को खींचते जाओगे, खींचते जाओगे, खींचते जाओगे, खींचते जाओगे, तो इस तरीके से पानी का मूवमेंट होता है बड़े प्लांट्स में। डन, क्लियर हो गया। देखो तो हम ट्रांसपीरेशन से पानी को लॉस करते हैं, this is called as transpiration, ठीक है। वाटर एंड मिनरल ये देखो आ रहा है यहाँ से, यहाँ पहुंच गए। कैसे पहुंचे? लीफ ने खींचा, आजा मेरे पास, आजा मेरे पास, आजा मेरे पास, ठीक है। तो वाटर का एक पूरा कॉलम जनरेट हो गया और सारे पार्ट्स को मिलता रहा, ठीक है। खींचते रहोगे, खींचते रहोगे, खींचते रहोगे तो पानी का कॉलम जनरेट होगा और साथ ही साथ उसके साथ मिनरल भी ट्रांसपोर्ट होंगे। पर मिनरल को ट्रांसपोर्ट करने के लिए हमेशा एनर्जी, एनर्जी आपको लगानी पड़ेगी, पानी को नहीं, ठीक है। तो लंबे प्लांट में ट्रांसपीरेशन की वजह से पानी मूव होता है, छोटे प्लांट्स में धक्का मारने की वजह से होता है, पानी धक्का लगाता है, ठीक है। ये कहानी क्लियर हो गई सबको, डन। नाउ अब हम बात करेंगे ट्रांसपोर्टेशन ऑफ फूड कैसे होता है। देखो यहां पर भी वही कहानी है। देखो लीफ ने खाना बनाया, लीफ ने खाना बनाया, ठीक है। अब खाना जो है ध्यान समझो, लीफ ने खाना बनाया और यहाँ पर खाना दे, यहाँ पर खाना रखा हुआ है, देखो खाना यहाँ पे रखा हुआ है, पर बात वही है ना, खाना क्या है, खाना क्या है, सुक्रोज है खाना। लीफ ने खाना बनाया, सुक्रोज रखा हुआ है यहाँ पे, एनसीईआरटी में लिखी है एक चीज, आप देख लेना। लीफ ने खाना बनाया, खाना यहाँ पे रखा हुआ है मेरे बच्चों, खाना यहाँ पे रखा हुआ है। कैसे सबको पी लेगा, रूट को भी तो खाना चाहिए ना, रूट सबको पानी दे रही है वो तो लेगी, ठीक है। अब खाना हमेशा मूव करता है फ्लोएम से, ठीक है। पानी और मिनरल किससे मूव करते हैं, जाइलम से। खाना किससे मूव करता है, फ्लोएम से। अब खाना हमने यहाँ पे रख रखा है, पर खाना सब पार्ट को कैसे पहुंचे?
अब सुक्रोज क्या है? पत्नी। सुक्रोज क्या है? पत्नी। Any type of solute is called as पत्नी। मिनरल हो, आयन हो, सॉल्ट हो, शुगर हो, ये सब पत्नियाँ हैं। पत्नी आ गई है, पति कैसे दूर रहेगा? इसके बाजू में, फ्लोएम के बाजू में क्या है? जाइलम। जाइलम ने धड़ाधड़ अपना पानी इसको, अरे आ गई मेरी बीवी, आ गई मेरी बीवी, आ गई, उसने पानी दिया। अब जैसे ही पानी आया, पानी ने सुक्रोज को जो खाना है पत्नी को धक्का लगाया और धक्के से सारा जो खाना है वो हर पार्ट को पहुँच गया। तो फ्लोएम से खाने का मूवमेंट हर जगह होता है, जबकि जाइलम से नीचे से ऊपर की ओर, ठीक है। तो पानी ने धक्का मारा। अब यहाँ पर पत्नी जो है अपने फिर से अपने ससुराल आ गई है, तो पति फिर अपने ऑफिस चला जाएगा, जाइलम में आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जाइलम से पानी क्यों आ रहा है फ्लोएम में? ताकि वो सुक्रोज को धक्का लगा सके, तू यहाँ भी जा, यहाँ भी जा, यहाँ भी जा। एक बार जब सुक्रोज सिंक में, मतलब अपनी जगह पर पहुँच गया जहाँ उसे जरूरत है सारी लीव्स में, तो वापस से पानी जाइलम में आ जाएगा। So this is the transportation of food. Done done done. Lectures देखो, बहुत मजा आएगा, बहुत मजा आएगा, ठीक है। चलो let's start with the excretion बच्चों, let's start, ठीक। We are done with the transportation. I think इतनी कहानी क्लियर हो गई होगी सबको। एक्सक्रीशन क्या है? एक्सक्रीशन, uh, कुछ नहीं है, it is the removal of waste. Waste का रिमूवल है, कुछ नहीं। कैसे करेंगे? So listen to me very carefully. आपके पास दो किडनीज होती हैं, ठीक है। आपके पास दो किडनी है जिसमें आप देख रहे हो कि राइट किडनी नीचे की ओर है। राइट किडनी नीचे की ओर क्यों होती है? क्योंकि उसके ऊपर लीवर का राइट लोब होता है। देखो लीवर का राइट लोब जो होता है ना वो बड़ा होता है, जिसकी वजह से किडनी के ऊपर प्रेशर बनता है और राइट वाली किडनी नीचे आ जाती है। किडनी का वजन 120 ग्राम से 150 हो सकता है। अब किडनी का काम क्या है? किडनी भी एक ऑर्गन है बच्चों, किडनी भी एक ऑर्गन है। अच्छा एक चीज मैं अभी आपको और बताती हूँ, पहले पार्ट्स पढ़ ले। किडनी ने ब्लड को फिल्टर किया, उससे यूरिन बनाया, यूरिन आया यूरेटर से यूरिनरी ब्लैडर में भर गया, ब्लैडर से यूरेथ्रा से बाहर आ गया। पर किडनी को ब्लड लेकर कौन आता है? किडनी को ब्लड लेकर कौन आता है? किडनी को ब्लड लेकर आती है रीनल आर्टरी, ठीक है, रेंटल आर्टरी लिखा है, it is a renal artery. बोलो मैडम जब किडनी वेस्ट को रिमूव कर रही है तो वेन को लाना चाहिए ना ब्लड। अरे मेरे बच्चों, मेरे लाल, किडनी भी तो एक ऑर्गन है ना, किडनी भी तो एक ऑर्गन ही है। इस ऑर्गन से हम कोई भी काम कैसे कराएँगे? किडनी भी तो एक ऑर्गन है मेरे बच्चों, कैसे तुम इसको ऑक्सीजन नहीं दोगे? तो हम रीनल आर्टरी से लेके आते हैं। आर्टरी का मतलब ये नहीं कि हमेशा उसमें शुद्धता का वो प्रमाण रहेगा, उसमें सिर्फ ऑक्सीजन रहता है, उसमें कुछ भी हो सकता है पर उसमें हमेशा ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। रीनल आर्टरी के अंदर बहुत सारा वेस्ट है प्लस ऑक्सीजन भी है, क्योंकि ये ऑक्सीजन किडनी को चाहिए है। रीनल आर्टरी से पूरा ब्लड लाओ, उसे फिल्टर करो, फिल्टर करके जो भी फिल्ट्रेट बना है, फिल्टर किया जो भी आपने तामझाम, उससे यूरिन बना के बाहर करो। अब जो ब्लड फिल्टर हुआ है, अब उसमें ऑक्सीजन थोड़ी बची, क्योंकि फिल्टरेशन प्रोसेस से सारा किडनी ने ऑक्सीजन ले लिया है, अब उसमें कोई ऑक्सीजन नहीं बची। तो अब आपका ब्लड कहाँ जाना चाहिए? रीनल वेन में, और रीनल वेन जो है वो वेना कैवा से जुड़कर हार्ट की ओर चली जाती है। डन, ये कहानी क्लियर हो गई सबको ना?
किडनी में ऐसा क्या है जो कोई भी चीज को वो फिल्टर करता है बच्चों? कोई भी चीज को फिल्टर करने के लिए किडनी में क्या है? किडनी में है नेफ्रॉन्स, मिलियंस ऑफ नेफ्रॉन्स हैं आपके पास जो किडनी में ब्लड को फिल्टर करते हैं। ब्लड को फिल्टर करने के लिए मिलियंस ऑफ नेफ्रॉन में क्या-क्या होता है वो अब हम लोग देखेंगे। अब आप ध्यान से देखो, रीनल आर्टरी से ब्लड आया, ठीक है, रीनल आर्टरी से ब्लड आया, ठीक है। उसके बाद ये जो कप लाइक स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहा है, देखो मैं यहाँ पे छोटा सा बना भी देती हूँ यहाँ पे आपको, ठीक है। रीनल आर्टरी से पूरा ब्लड आया, ध्यान से देखते जाना, रीनल आर्टरी से पूरा ब्लड आया, ये कैप्सूल लाइक स्ट्रक्चर में भरा हुआ है, कैपिलरी के फॉर्म में ये आया और पूरे बंच भरी हुई है। This is called as glomerulus. इसको क्या कहते हैं बच्चों? ग्लोमेरुलस, ठीक है। मैं चाहिए तो अब मैं आपको फटाफट से बना के दिखा देती हूँ, देखो ध्यान से देखना है। ये आपका बोमन कैप्सूल है, ध्यान से देखना सब लोग, है ना, जल्दी जल्दी बता रही हूँ। ये आपका बोमन कैप्सूल है, डन है बच्चों। डिगी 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 डिगी, अब ब्लू बनाना पड़ेगा मुझे। सो, ये रिनल आर्टरी से पूरा ब्लड आया। रीनल आर्टरी, रीनल आर्टरी क्यों कह रहे हैं हम इसे? हम रीनल आर्टरी इसे ले कह रहे हैं क्योंकि ये है तो इसमें बहुत सारी इंप्योरिटीज, पर अल्टीमेटली इसमें ऑक्सीजन है, ठीक है। अब ये जो कप लाइक स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहा है बच्चों, इस कप लाइक स्ट्रक्चर को हम कहते हैं बोमन्स कैप्सूल। इस कप लाइक स्ट्रक्चर को हम कहते हैं बोमन्स कैप्सूल, ठीक है। और ये जो बंच हो गया ना, आर्टरी जो है ये बंच के फॉर्म में यहाँ पड़ी हुई है, this is called as glomerulus. इसे क्या कहते हैं बच्चों मेरे? इसे आप कहते हो ग्लोमेरुलस, ठीक है। अब क्या होता है कि यहाँ से चीजें छन छन के, क्योंकि इसमें छोटे छोटे पोर्स होते हैं यहाँ पे बोमन कैप्सूल पे, यहाँ से चीजें छनेंगी, पर छनेगा क्या? छनेगा क्या बोलिए? छनेगा वही चीज जिसका डायमीटर छेद से छोटा होगा। अब प्रोटीन जो होते हैं ब्लड के, आरबीसी जो होती हैं, डब्ल्यूबीसी छन के बाहर नहीं आ सकती क्योंकि वो बड़ी होती है, ठीक है। अब छन छन के यहाँ से बाहर आएगा, ठीक है। और ध्यान से आपको देखना है कि ये जो आपकी कैपिलरी है, ध्यान से किस कलर से बनाऊं यार, पिंक से बना देती हूँ, है ना। ये जो कैपिलरी है आपकी, ये चारों तरफ से ऐसे घूमते रहेगी, ये देखो ऐसे घूमते रहेगी, ऐसे घूमते रहेगी, ऐसे घूमते रहेगी। ये ध्यान से समझो, समझे ना। ये देखो क्या किया आपने, ध्यान से देखना क्या बना रही हूं मैं, क्योंकि यहां से आपकी पूरी कहानी बदल जाएगी। देखो देखो, चलो अब क्या किया आपने कि यहां से जो भी चीज आप फिल्टर करके ला रहे हो बच्चों, जो भी चीज आप फिल्टर करके ला रहे हो, हो सकता है कि इसमें कोई अच्छी चीज आपने फिल्टर कर ली हो, तो उस अच्छी चीज को, ये क्या है, ट्यूबुलर पार्ट है नेफ्रॉन का। ये कौन सा पूरा पार्ट, ये जो रेड कलर का दिखाई दे रहा है, it is called as tubular part of nephron, ठीक है, it is called as tubular part. अब अगर कोई भी अच्छी चीज आपने एब्जॉर्ब कर ली होगी तो आपको पता है आप इससे वापस से दे, दे सकते हो, ठीक है। और गलती से अगर कुछ फिल्टर नहीं हुआ है, बच गया है, तो ब्लड वापस इसे ऐसे दे सकता है। तो इस तरीके से यहाँ पर एक्सचेंज चलता रहता है और अल्टीमेटली फाइनली हम यूरिन को बनाकर बाहर कर देते हैं। क्या समझा आपने, ठीक है। और जो ब्लड आपका बचा वो इस, इस पार्ट को, this is called as renal vein, ठीक है। रीनल वेन और ये जाकर हार्ट में जुड़ जाएगी, ठीक है। समझ में आ गई बात। रीनल आर्टरी से ब्लड लाओ, उसे फिल्टर करो। फिल्टर करने के दौरान आप हो सकता है कि बहुत सारी अच्छी अच्छी चीजें फिल्टर कर ले गए हो वेस्ट के साथ। उस अच्छी अच्छी चीजों को देखो, ब्लड को हम चारों तरफ क्यों घु-, घुमा रहे हैं, ताकि जो भी चीज हमने अच्छी अच्छी फिल्टर की है उसे वापस से ब्लड को दे सके। हो सकता है ब्लड कुछ नहीं फिल्टर कर पाया हो तो ब्लड उस गंदगी को भी वापस से नेफ्रॉन को दे सकता है। अल्टीमेटली यूरिन बनाओ और बाहर कर दो, ठीक है। यही आपके एनसीईआरटी में भी दिया हुआ है। रीनल आर्टरी से ब्लड आया, ठीक है, रीनल आर्टरी से ब्लड फिल्टर हुआ ग्लोमेरुलस में। Glomerulus is bunch of capillaries, ठीक है, जो रीनल आर्टरी है उसको बंच के फॉर्म में हमने इकट्ठा कर रखा है। जो भी अच्छी अच्छी चीजें हैं वो वापस देखो, ब्लड चारों तरफ घूम रहा है ना, उसके बाद ब्रांच ऑफ रीनल वेन, ठीक है, उसके बाद जो भी अच्छी चीजें हैं वो दे दो और जो भी खराब चीजें हैं उससे ले लो, ठीक है। और अल्टीमेटली फाइनल यूरिन जो है उसे कलेक्टिंग डक्ट के, अच्छा ये एक नेफ्रॉन का स्ट्रक्चर है, ऐसी बहुत सारी कलेक्टिंग डक्ट जुड़कर आपकी यूरेटर में खुल जाती है, ठीक है। So this is the structure of nephron. Now last thing जो आपको पढ़ना है वो है डायलिसिस, ठीक है। किडनी किसी की खराब हो जाए तो क्या करेगा आदमी, मर जाएगा? नहीं मरेगा ना, देखो क्या करेंगे। अब आपको बच्चों एक और चीज इसको पढ़ाने से पहले बता दूं कि आप कोई भी जैसे यूरिन आप बना रहे हो ना, ध्यान से देखो, जैसे मान लो कि आप यहाँ पर फिल्टर कर रहे हो तो कोई भी अच्छी अच्छी चीजें क्या हो सकती है जो यूरिन में फिल्टर होके बाहर आ सकती हैं। जैसे मान लो फिल्टर किया, ग्लूकोज हो सकता है, अमाइनो एसिड हो सकता है और बहुत सारा पानी हो सकता है। इसको हम यहाँ से लॉस नहीं कर सकते। So we have to selectively reabsorb those material, और इसको सिलेक्टिवली मतलब सिलेक्ट करो, पानी ले लो, अमाइनो एसिड ले लो, शुगर ले लो, और उसको फटाफट एब्जॉर्ब कर करके कहाँ भेजते जाओ, ब्लड में भेजते जाओ, ठीक है। उसके बाद कलेक्टिंग डक्ट में आपका यूरिन, फाइनल यूरिन बन जाएगा, ठीक है। यूरिन को फिर हम क्या करेंगे, बहुत सारी कलेक्टिंग डक्ट ज्वाइन हो जाती हैं और यूरेटर में जाके जुड़ जाती हैं। यूरेटर से यूरिन जाता है, यूरिनरी ब्लैडर में भर जाता है, ब्लैडर में यूरिन भरता रहता है, भरता रहता है, भरता रहता है, ब्लैडर स्ट्रेच होता है और जो है सूसू आने की अर्ज आती है, हाय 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 सूसू आ रही है, सूसू आ रही है, और फिर जाकर आप निकाल देते हो। This is called as urination या मिक्चुरेशन। डन। अब अगर किसी की किडनी खराब हो जाए तो क्या वो मर जाए? नहीं बेटा, वो डायलिसिस करवाए। डायलिसिस में क्या होगा कि जो हम लोग ये रीएब्जॉर्प्शन करते थे ना, पानी को खींच लेते थे, अमाइनो एसिड्स को खींच लेते थे, शुगर्स को खींच लेते थे ताकि वो यूरिन से वेस्ट ना हो, तो ये कहानी हीमोडायलिसिस में नहीं हो सकती है, ठीक है, पर आदमी बचा रहेगा। इससे क्या करना है हम लोगों को, हमको करना ये है कि एक हाथ की आर्टरी सिलेक्ट करो, उससे पूरा ब्लड ले लो, उस पूरे ब्लड को पाइप में लेना है, एक ऐसी पाइप में लो जिसमें ब्लड क्लॉट नहीं होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद उस पाइप को कहाँ ले लो, डायलिसिस चैम्बर में भर दो। डायलिसिस चैम्बर में क्या होता है, डायलाइजिंग सोल्यूशन होता है, तो जो भी गंदगी होती है वो कहाँ होती है, डायलाइजिंग सोल्यूशन में देते जाओ, देते जाओ। उसके बाद डायलाइजिंग सोल्यूशन में एक जगह से फ्रेश डायलिसिस, क्योंकि गंदा हो जाएगा पानी तो हो सकता है गंदगी ही ना चली जाए, तो इसलिए हमको फ्रेश डायलाइजिंग सोल्यूशन देते रहना, देते रहना, देते रहना है। और डायलाइजिंग जब ब्लड आ रहा है तो ब्लड एक सेलोफिन ट्यूब में होता है, तो इससे आप कोई भी चीज एक्सचेंज कर सकते हो। तो वेस्ट को आपने किस में दे दिया, डायलिसिस सोल्यूशन में दे दिया, और डायलिसिस सोल्यूशन जो वेस्ट जिसमें भरा हुआ है उसको अपन एक जगह कलेक्ट करते रहे, फ्रेश देते रहे। अब आपके ब्लड से इंप्योरिटी हट गई है और आप एक वेन से वापस से ब्लड को दे दो। पर इसमें जो सिलेक्टिवली रीएब्जॉर्प्शन किया था ना आपने कि अगर मान लीजिए गलती से फिल्टर होकर अब इस ब्लड में बहुत सारा अमाइनो एसिड भी वेस्ट हो जाएगा, क्योंकि उसमें सेलेक्टिवली रीएब्जॉर्प्शन नहीं हो सकता जो हमारे नेफ्रॉन में हो सकता है। So this is the artificial kidney और हीमोडायलिसिस। सो बच्चों, मेरे बच्चों, मेरे लाल, मेरे हरे पीले नीले गुलाबी, मेरे चांद के टुकड़े, मेरे बच्चों, ठीक है, ये कहानी जो मुझे थी समझानी, जो बदल देगी आपकी जिंदगानी, खत्म हो गई है। life process को हमने बहुत ही कम समय पर ईच एंड एवरीथिंग कंप्लीट कर लिया है। मैंने आपको बोला बहुत सारे एजुकेटर्स प्लांट के बारे में नहीं पढ़ाते हैं, पर मैंने आपको प्लांट के बारे में भी पढ़ाया। एक्सक्रीशन इन प्लांट में कुछ नहीं है, वैक्यूल में स्टोर करते रहते, करते रहते, करते रहते और फिर किसी दिन काट देते हो, वैक्यूल फट जाता है और चीज़ें बाहर आ जाती है। रेजिन, गम्स, टेनिन, ये सब उसके वेस्ट होते हैं। तो मैंने आपको सब कुछ पढ़ा दिया है। मेरे ख्याल से इतना अच्छा, इतना बेहतरीन, इतना ट्रिमेंडस, इतना एक नंबर आपको किसी ने नहीं पढ़ाया होगा। कुछ नहीं समझ में आए प्लीज let me know, ठीक है। पर हमेशा याद रखो कि मेहनत इतनी खामोशी से करना ताकि बाजू वाले को भी नहीं पता चले कि तुम क्या कर रहे हो, पर जिस दिन तुम्हारा रिजल्ट आए उस दिन इतना जोर से शोर हो कि लोगों के कानों से खून निकल आए। So this is it and this is the one shot capsule of the life process. I hope you learned and enjoyed the video. See you in the next capsule. तब तक घर पे रहिए, कोरोना बहुत फैल रहा है, सेफ रहिए, अपना ध्यान रखिए और नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। Thank you so much.